लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें करें अल्टरा चनल्स को सब्सक्तरा चनल्स झाल झाल शोड़ी देर में नम्मर्स परारारे चीछ एवरे मिश्यकों के उपड़ी देरी नम्मर्स परारएगे है। यह सब कि और फोट कर देखा एक है में यह में पर खाड़ा नहीं ब्रेट्राइब किया हो ग्या हो राए शबको कबर करने के लिए तुम बहुत हैंसम समझते हो क्या जो सब को तुम दिखाना चाहते हो फून से लेके हैद्राबाद तक मच्छर की तरह मेरा कून चुम स्टब है नहीं है सॉरी है मैं वाट्स ओर नंबर तुम ही हो क्या जी हाँ आपका नाम सनी है जी हाँ धर तरे की तुम कोई टीवी आइटिस्ट होगे हम यह समझे थे आस्तम लाइल मारने के पूरी तैयारी करके आए थे यह हमार लिए गुड लग है वैसे इस हैंसम को मैं संभाल ल आने दो आइसे मनुष्य हैं यह द्यान बंग कर दिया हमारा सत्यम शिवं सुन्दरम, ओ मंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है, लव ही बंदगी है सत्यम शिवं सुन्दरम, ओ मंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है तुझे ढूंड ये नजर तनमन हम हारे बस जा सांसों में मेरी अर्मा तुम सारे तू है जुनुप तू है सुकुन तेरा रूप देखना सजनी हम चाहे सत्कंशिवं सुन्दरं ओम अंगलम अंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है वाव सिंपली सुपब सर बहुत बढ़िया गाते हैं आप कंग्रेट्स थेंक्यू आपका गाना सुनकर दिल में कुछ कुछ होने लगा था वाइदी वे आम अशोक सर आइम प्रभाकर रुको यार यह तो ट्रेन में हमारे साथ ही है ना मैं ट्रोड्यूस कराता हूं सर यह है अशोक अलो सर यह लड़की है मालती है यह संदर यह प्रवीन साइट प्लीज साइट प्लीज साइट ए इतना मत तडब रहे तेरा स्पेशल इंट्रोड़क्शन कराता हूं तू भी क्या याद करेगा सर इसका नाम है चरपती अकार गणपती गाव तिरूपती और इसकी मा बैचारी भूग से तडब कर मर गई बाप चार टाइम खाके म मैं एक्चिलिए हैद्राबाद से एजुकिशन टूर के लिए पूना आई थी आप यहीं रहते हैं क्या सर आप यहां पर जॉब करते हैं क्या नहीं आपका क्या कोई बिजनेस है नहीं यार यह घूमने के लिए आया होंगे है ना अच्छा नहीं यार तो फिर आप कहां से से ड़ी सेमीर गाल तैकंपुकर Chief देजा पर फिर लिए प्रिव यहां सोलूने के लिए सब करने वाले को इतनी लिए सजा मिलती है तो फिर यह इच्त तो अरे मुझे दो मैं लूगी मैं लूगी मैं लूगी मैं लूगी मैं तुम्हारा है अंटी यह हमारा है अंटी तुम्हारा है क्या अंटी ले लो वाट्स वर नेम पर रहने के लिए आप ही आई है ना बिल्कुल जहीं तुम्हें कैसे पता आप लोगों को अपने तामान ले जाते हुए देखा था अंटी आँटी यह सो क्यूट थैंक यूट मैंने फिट कर दिया है और कुछ कामोगत मुझे बुला लेना अच्छी बात है दादी मा दादी मा हाँ क्या है बेटा सामन सब आ गया है ना सब कुछ आ गया है घर बहुत बढ़िया है ना उधर तो मेरा दम घुटता था इस घर को देखो कितना बड़ा कितना अच्छा है यहां सब कुछ पास में भी एक तरफ जेनरल स्टोर दूसरे तरफ राशन की दुकान उसके बाद यूमें लॉंडरी को दुकान और उसके बाद इसका मतलब आपको यह जगा बहुत पसंद देख तो यहां से तेरा कॉलेज कितना नस्दीख है आज दिपावली है ना तू जल्दी से नहाध होकर तैयार हो जा हम लोग मार्केट जाकर पूजा का सामाल लेकर आते हैं चल बेटा सत्यम शिवं सुन्दरं ओ मंगलं मंगलं लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है तुझे ढूंड ये नजल तनमन हम हारे बस चा सासों में मेरी अर्मा तुम सारे तू है जुनू तू है सुपू तेरा रूप देखना सजनी हम चाहे सत्यम शिवं सुन्दरं ओ मंगलं मंगलं लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है लव ही बंदगी है रहता जो नजरों में दुनियाओं से देखे मन में है किसके क्या कभी ना कोई सूचे दिल की है मेरे वो सपनों की रानी मैं हूँ सागर तो वो लहर है दीवानी खुलते ही मेरी ये पल के ढूंडे तुझको ही सपनों में हर पल तू आए सच में मिले ना कभी तेरा रूप देखना सजनी हम चाहे सत्यम शिवं सुन्दरम ओ मंगलं मंगलं लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है कदमों में है तेरे दोनों जहां मेरे फूलों की खुश्बू से महके मेरी सांसे नस नस में मेरे मिसरी सी घुली कोयल से तेरी मिठी है बोली तू है सुकू मेरे इस मन का कर ले तू मेरा यकी तेरे बिना मैं जीना सकू तुम हो मेरी जिन्दगी तेरा रूप देखना सजनी हम चाहे सत्यम शिवं सुन्दरम ओ मंगलम अंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही पंदगी है तुझे ढूंड ये नजर तन मन हम हारे बस चा सांसों में मेरी अर्मा तुम सारे तु है जुनुम तु है सुखुम तेरा रूप देखना सजनी हम चाहे सत्यम शिवं सुन्दरम ओ मंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है लव ही जुए झाल कि अधिन देर हो गई मुझे इतनी गहरी मीन कैसे लगई मुझे अरे भागवान भागयवान रागवान रागवान टाइम कितना हो गया तुम्हें पता है उधर कपके दुकान खुल गई होगी मैं लेट पहुचूंगा तो ग्राको का क्या होगा यू भागयवान मेरे लिए जल्दी से नाश्ता त्यार नहीं कर सकती महाराने की तर गुंगी बनकर पेपर लेकर बैठी हुई है सुबह के समाचार छोटा नगर शुक्रवार नवंबर 14 बेट कॉफी पहुचाने के बाद भी टांट खाती हुई पत्नी कॉफी तो लेकर आई लेकिन जाका जाक्च्व कर दिया वक्त से पहले सब कुछ तयार करने के बाद भी सवालों से जूचती एक मजबूर जिम्मेदार करता व्यपुर्ण बीवी क्यों अरे हची समाचार में लिखा है क्या तूपर में पढ़का सुना रही है वह सब तो ठीक है मेरा टीफिन तयार किया है कि नहीं किया है किसी दिन ये भी लिख करके आएगा पीवी की गयर जमेदाराना बरताव से तंगा कर एक वहाइदार पती ने अपनी जान दे दी एक लेडलाइन में आएगा हां लेफ साट में तुम्हारा फोटो होगा राइड साट मेरा फोटो होगा एक दिन लोग उस्में पढ़ेंगे कि पेपर में क्या लिखा हुआ था वार आज तो मेरी चांदी चांदी हो गई शबाज शबाज अरे लेट हो रहा हूं चल तो अरे बाब रे अभी तक शॉप नहीं खुली है फिर अपना धंदा आगे कहां से बढ़ेगा किसी भी वरकर को ताइम की ज़रा भी कदर नहीं है क्यों मैं इतना लेट क्यों रात को लाश्टो सिनेमा देखने गया था सर इसलिए ले लिए तुझे धुमा कर तुझे लाश्टो सिनेमा देखकर मुझे मिड्डे शो दिखा रहा है टाइम पर दुकान खुलनी चाहिए यूज लेस फेलो व उससे भी लेट हो करके आएगा खड़े-खड़े मुग क्या देख रहा है तुझाइम देख ज़रा जल्दी कर ठीक है सब चलता कि इतना बड़ा करोड़ पति क्यों ना हो इस कंपनी के मालिक की रोजी रोटी मेरी वज़े से चलती है तुम सब लोग क्या सोचते हो मैं सब समझता हूँ तेरा भी पीने का मूट जरूर करता होगा तीरे तेरी पगार से 86 रुपीज काट लूगा अगर कोई मेरे सा क्या है यह गुरू क्या हुआ मैं बोतल खरीदने आया था आपने दुकान बन कर दिया मून खराब हो गया तेरे जैसे कितने ही चेले को पहले मूर्क बना कर छोड़ चुका हूँ एक मिनट बात सुन पहले यह बता तुझे सब से पहले पीना किसने सिखा रहे मेरे गुरू गुद मॉर्निंग मैम गुद मॉर्निंग चलो आओ बैट जा क्या हुआ मैम आप बहुत उदास लग रही है ऐसा कुछ नहीं है इंदू एक चोटी से प्रॉब्लम आ गई है आज शाम को अनात पच्चों के लिए एक प्रोग्राम अरेंज किया था ना हाँ उस प्रोग्राम में गाने वाली लड़की अचानक बीमार पड़ गई है वैसा हमने दूसरा सिंकर अरेंज करने की कोशिश की लेकिन लास्ट मॉमेंट पर वो भी मुकर गया सारे टिकट बीक चुके हैं और प्रोग्राम नहीं हुआ तो बड़ी बेच्जिती हो जाएगी इसलिए क्या करूं समझ में नहीं आ रहा अरे हा मैम हमारे महले में एक लड़का रहता है वो बहुत बड़ी अगाता है अगर आप हाँ कर गई तो मैं उसे बुला सकती हूँ लेकिन अगर वो अक्यला गाएगा तो प्रोग्राम खराब हो जाएगा इंदू ऐसा नहीं होगा मैम आपने उसकी आवाज नहीं सुनी है एक बार उसकी आवाज सुन लेंगी ना तो मेरा डिसिजन चाही लगेगा ओकी इंदू अगर तुम्ही इतना कॉंफिदेंस है तो उससे से हम गमाते हैं वो देखने में कैसा है अरे ऐसे मेर उसकी आवाज ही सुनी है सामने से देखा ही नहीं वो गाने वाला कहां रहता है उसका पता लगा कर एड्रस लियाओ मैम ओकी इंदू सबसे पहले तुम यह अरे यार बालू हम लोग जिंदिक बार इसी तरह से केबल का कनेक्शन देते हो कप तक दी रहेंगे यार अपनी रेंज में कुछ आ गई तो बदल लेंगे तो जाए ये टीवी हो जाए वो टीवी हो मेरा नाम आता है यहां सू चैनल तुमने देखा है क्या चैनल ओपन करत तेरा नाम आयगा यह खाने की बात है क्या अपनी रेंग में आएगा तो बदल के देख लेंगे अपना काम कर कर रहा हूंँ हमादवरी मादूरी दी तेरा दे वर दिवान हम पं है क्यों बुलाया यहा मैंने तुझे जो काम बोला था वो छोड़ कर ये क्या कर रहा है डार्लिंग वो क्या है बिंदी लगाने के बात मैं कैसा देखता हो ये शीशे में देख रहा हूं ये क्या यार ये क्या एक्टिंग कर रहा है एक्टिंग नहीं कर रहा है महसूस कर रहा है औरत और मैत के बीच मर्द लोग भी ना माथे पर बिंदी लगाकर मर्द होने के बाबजूत औरतों की आक्टिंग करते हैं अरे यह बात तु जानता है कि नहीं जानता बालू जाने आज सुबह किसका मुझ देख करके उठा था सनी सनी एक एक आदमी तीन तीन चार्चार बनकर दिख रहे हैं सनी पर यहीं पर होगा यहीं तो खाया रात में गाने का प्रोग्राम था अब जाकर कर रहा होगा अब बहुत बड़ा सिंगर हो तो राद बार मेनत करेगा दिन में आराम करेगा पता है मैंने उसकी जिन्दगी पर तरस खाकर केबल टीवी का कॉंट्रेक्ट इसको दे दिया त पंडित क्या है यह कब से सोया पड़ा है चल उठाई इसे नहीं नहीं हमारा सनी है यह राद भर इसने गाना गाया अभी सोया है लेट नाइट को लाइट चली गई थी ना हाँ इसलिए इसको अभी मत जगाओ वो तो ठीक है पंडित कस्मर कैसे आएंगे तुझे चाय नाश् पंडित तुम अपना दंदा ही देख रहे हो उसको यहां पर लागर को पटक दिया अगर मेरा दंदा चौपट हो गया तो अगर तुझे इतनी तकलीफ हो रही है तो तुहीं बाजू में उठाके रख दे खटिया समेथ यह तो अपना बोज उठाकर मेरे सर पर लाग गया होई सेलस्वा चल इधारा उठाई इसको अरे तुझे एकल है क्या इसको कहीं और ले जाकर नहीं रख सकता अरे यार करम फुट गए होई सुवक्कड चल उठाई से राद बर कहां मरने गिया था क्या मालूम कि अरे यह क्या रहे नमस्ते भाई गुरू नमस्ते क्या बेर क्यों बेर कि नहीं पहचाना निक्कर वाला भाई को तुमने सलाम नहीं किया मसल दूंगा गल्ती हो गए भाई दोबारा ऐसा नहीं होगा पहली गल्ती इसलिए माप कर रहा हूं क्याता हूं कि निक्कर बाला भाई इस तरफ आ रहा है जब तक वो पैसा नहीं दे उसे मटन नहीं देना भाईया ओई सेरिया का गुंड़ा है जानते वो फिर भी पंगा क्यों ले रहे हो कुछ दे कर जान चुड़ा लूना ए चुप रहा है क्यों बैर तक तो सब कुछ ठीक था चले गाई अपने आजमीं से च्छा किलो मटन भीजवाओंगा पहले का पैसा चुकाओ क्यों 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 किस्ते तू पैसा मांग रहा जानता है ये निकर वाले भाई से तूपैसा मांग रहा है तो मुझसे बड़ा गुंड़ा है मेरे पास घाड़ी का नियस्sky पड़ारा क्योण आया इतुद कर आने छी किलो का फर्षि, किमा बना कर साथ पूरी जांग का बोटी बनाकर भिजवा दे तुझा वाद को नहीं दे रहा है यहीं मटन चाहिए नहीं तो समझ लेना बीना पैसा लिए तुम मटन नहीं देगा ऐसा जित मत करना है इधर ही मैं तुम लोगों की चुट्की बजाकर बोटियां कर दूंगा अरे यह क्या होते इंसानों की बोठी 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 काटता रहा हूं चल भाग यहां से भाग जाओ मैं मुझे भागने के लिए कह रहा है मरें बक्रे बेचने वाला तुम मुझे भगाएगा तुम इस पर तुने चाह पर उठाया सिर्फ उठाया नहीं काट भी दूंगा काटा है की अ जुको अला मारो पर उस्क्राइगों है बाटर में स्क्किशी घ्ट से लियां मुझे है शार्भ लानला सिर्फ नाम नहीं स्क्राइग इंस में स्क्राहिःाओ correct और ड questo में दे दूँगा अगर तुने उससे देखा नहीं तो पैचाने की कैसे हम किसी से भी पूछ लेंगे माम चीख है अरे तुने देखा क्या खुद अंदर जैसा चलाता है और मुझे कहता है चल जा हमें किसी का पता पूछना है मुझे 86 रुपीज चाहिए वो तो मिल जाएगा रात में यहाँ पर एक लड़का गाना गाता था आप उसे जानते हैं कान सानी ओ उसका नाम सन्नी है उससे तुम्हें क्या काम मेरा नाम इंदरा है पास कई कॉलेज में पढ़ाई करती हूँ हमने अनाथ बच्चों की मदद के लिए प्रोग्राम अरेंज किया है उस फंक्शन में उसी लड़के से गाना गवाना है इस वक्त वो कहां मिलेगा वो मुझे नहीं पता वो नालाइक क्यो अलाद का होगा उ मेरे पास है उसे रोकने वाली तुम कौन होती हो I want 86 रुपीज देखने में तो आप एक शरीफ इंसान लगते हैं लेकिन बात करने की तमीज भी नहीं से आपकी ओपिनिन क्या है मैडम वाइट और पहने वाला सब शरीफ होता है इसका कोई सबूत देना होगा आपको I've already told you I want 86 रुपेज गिव में फास शट आप इंदू अपनी जाटी से मेरा इसी रुपीज देदो बीक मंगना बन करो चलो इंदू मुझे मेरे हकका 86 रुपीज नहीं दिया और भरे बाजार मुझे इंसल भी कर दिया इस वेरी बाड आप जल्दी से यहां से जाईए आगे ट्रैफिक जाम है मैंने सोचा था आज करेक्ट टाइम आउफिस पहुंचूँगा आप जाए लगता है रात को कोई इसका मडर करके इसे खाट पर लिटाके बीच रोट पर छोड़ दिया है देखो भाई चापर में खोन भी लगा है अरे लगता है इस इलाके में खतानाग भाई लोग रहते हैं यहां पंगा नहीं चाहिए उसको वहीं पढ़े रहने दो पिजाम है एक्स्क्यूज मी यहां पर इतनी भीड क्यों है कोई गुंडा साड़क पर खटे डाल का सो रहा है उसके बाजू में खून से लटपस एक चापर भी पढ़ा है यह क्या है मैम कोई गुंडा यहां पर आकर आराम से सो रहा है और पबलिक खड़े उकर तमाशा देख रही है इंडू हमें इससे क्या लेना देना है तुम चुप रहो मैं बिल्कुल चुप नहीं रहने वाली मैम यह रोड किसी का बेडरूम नहीं है मैं अभी जाकर उससे के बताती हूं इए हेह इंडू हिंडू रूको कि आख यह को आख यह को वह अप्रे में फस जाएगे उसको रूको कि चलो इंदू हमें लफड़े में नहीं फासना है चलो यहां से चलो इंदू चलो रहने दो उसे इतने सारे लोग यहां पर खड़ें कोई कुछ बोली ही निया फिल्म चल रही है कि यहां पर उससे सबक नहीं सिखा सकते कि यहां मेला कैसा लगा हुए यहां मेला नहीं लगा है अब इस सड़क पर खटिया डाल कर सो रहते हैं मैं यहां खटिया की साथ कैसे आ गया जल गहींगा अकल नहीं क्या तुम्हें क्या वात है मेडम तुम पर भड़क क्यों रही है समय है गुरू हम समझ गया चल चल अपना काम कर यह चापर यहां पर कैसे आ गया अग्या तो तो गाड़े निकाहे यार मैडम आप मेठिए चुबे चलो आओ ना इंदी दज्जा आओ दियुआ को कि अधिक करन का शॉठ लगने से मर गया मरने से पहले वो अपनी जान बचाने के लिब ताओ कांव कांव करके अंसले विच्णा रहा पताए क्यों एक सीनिय शरावी हो के मैं तुम जैसे शराबियों की जान बचाने के लिए अपने दुकान पर ताला लगा दिया जान तो मैंने इतना बड़ा करदम इसलिए उठाया क्योंकि हमारे देश के शराबियों में कोई यूनिटी नहीं तर्माजा कुलो कौन है उधर यूनियन मीटिंग चल रही है तुम शोर मत बजाओ यावर मैं अंदर मर जाओंगा से शायरे दोस्तों आज के दिन से मैं तुम्हारा यूनियन लीडर हूँ चाहे वो मेरा कोई लेबर हो चाहे वो मेरा मालिक ही क्यों नहों कोटेश्वर राव जो कहता है वैसा ही आप सब ल यह तो बताई यहां कोई सहारा नहीं है यह सोचकर तुछ पर तरस खाकर केबल टीवी का कनेक्शन लगाने का कॉंट्रेक्ट मैंने तुझे दिलाया लेकिन मेरे धंदे में तुने मुझे उल्टेमू पटक दिया अब तक तेरे पिछे कितना पैसा बरवाद हुआ पता है अरे मैं भी इंसान हूं यार मेरे अंदर भी इंसानियत बाक्या भी तक एक कोटर हो दे क्यों रे तुभी हमारी उनिमने शामील हो गया क्या इतने सुबह सुबह आकर शुरू हो गया चोटू इसका डखकन ऐसे गुमा कर नहीं खुला जाता इसके लिए स्पेशल टेक्निक होता है टेक्निक ला यह तुम्हारे लिए तो मेरे लिए एक्स्क्रूज में कौटर जाते ही मैं सब कुछ भूलिया यह मस्तमाज लेना तुम मेरे केवल के पैसे लाओ बाब हो आई यह दर आई मैंने कब कहा पैसे नहीं दूगा तुम शराब पीकर बेहोश होका रोट पर पड़े होगे तो कोई चुरा लेगा तुम्हारे पीछे लोग तुम्हारे बारे में क्या-क्या कहते हैं पता है इसलिए केबिल के पैसे कलेट करके अपने पास रखें चाची को देने के लिए अरे यह क्या करें आप रोट पर बच्चों जैसे रूर रहे है चोटो तू मेरी फैमली के बारे में इतना ज़्यादा अच्छा सोलता है तो क्या हुआ चाचा तुमने क्या गलत किया ठीक नहीं किया होगा आज मैंने कंजान लड़की के सामने कौन सी लड़की इंद्रा नाम है उसका पास के कॉलेज में पढ़ती है कि अनात बच्चों की मदद के लिए वो लोग फ्रोग्राम कर रहे हैं तुवहां पर गाय इसलिए तुझे ढूंड रहे थे उनात बच्चों के प्रोग्राम में तुन जाये इसलि मैंने उल्टा सीदा समझा कर यहां से वापस देज दिया इस्टेश पर एक बार गाना-गाने के मौके के लिए कब से इन्थजार कर रहा हूं पता है आज हाथ में आया हुआ मौका तुमने मेश करवा दिया चाचा बिना पिये भी पागल हो और पीकर भी पागल पती जे तू भी पागल है सत्यम्षिबं सुतरम ओ मंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है तुझे ढून ये नजर तन मन मैं हारी बस जा सांसों में मेरी तुझ पे जा मैं वारी तु है जुन्प तु है सुकु तेरा रूप देखना सजना हम जो है सत्यम्षिबं सुतरम ओ मंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है कदमों में है तेरे दोनों जहां मेरे पूलों की खुश्बू से महके मेरी सांसे नस-नस में मेरे मिसरी सी है घुली कोई यल से तरे मीती है बोली तो है सुकू मेरे समन का आँ कर ले तू यकी तेरे मेना मैं चीन सकू तो है मेरे जिन्दिगी तेरा रूप देखना सजना हम चाहे सद्कम्षि वंसुन दरम मौं मंगलम मंगलम लव ही सिन्दगी है लव ही मन्दगी है तुझे ढूंड ये नजर तन मन में हारी बस जा सांसों में मेरी तुझ पेजा में वारी तु है जुनुप तु है सुकुप तेरा रूप देखना सजना हम चाहे सत्यम शिवन सुनरब मौं मंगलब मंगलब लवी जिनसा है लवी बंदक है कर दो अरे औरे हां क्या हो लगा लेड़ी स्ट्वाइलिट में जाग रहा है चलो अंदर चल कर बताँ करो सुनो वह लेड़ी स्ट्वाइलिट में जाग है करेंगा पत्थर मत मारो वहां गया तो छोड़ूगा नहीं अरे यार रुकना यह अन्या है सच क्या रहा हूं केबल करेक्शन लगाने के लिए उस बेवड़े को हमारे पीछे लगाकर खुद लड़कियों के पीछे घुम रहा है अपना करेक्शन विट करने ऐसा नहीं अधिश्ला नहीं है अधिश्य मी बेप आप लोगों के पास माचिस है क्या बैंके ऐसी वैसी दिक्टियों जो मुझसे माचिस मांग रहे हो इतनी गुस्सा क्यों हो रहे हो मैडम बुझे हुए दिल में आग लगा कर फिर से दिया जलाने के लिए मैंने तुमसे माचिस कर रास्कल किया चूता मार के गई है देखा ची कैसे मर्दो पराइनारी पर नजर डालते हो शरम ने आती तुम्हें तेरे चेहरे में कुछ बदलाव सा नजर आ रहा है वो क्या है न सारी मर्दानी निशानिया हटा दी है सेवेन अकलॉक ब्रेट से शेव करके सारे जिसमें के बाल भी हटा दिये अब मैं कैसी दिख रही हूं यह तेरा लुक कैसा है तुम्हारी मुझे भी मुझे बहुत खलने लगी है तुम समझते नहीं हो ना मैं ब्यूटी पालर जा रही हूं आइब्रो का शेप चेंज करवान बाई आप लोगों पता है तो बता ना मुझे वाइड्रो इसको एड्रस बता दे हमारे पास इतना टाइम नहीं है इस शेहर का चप्पा चप्पा का एड्रस जानने वाला एक ही आदमी है वह देखो वहाँ है वहाँ है जा उससे पूछ ले ए भाई आप लोग मुझे बात दो ना यह वहाँ पहुंच जाएगा है किया ना नेया मेरा नाम सस्पेंडेड रखने वाला नाम है या बहुत अच्छा नाम है जाना कहा है गड़ियाल में टाइम देखने के लिए नहीं जी वहाँ पर एक चोक रही है मैं उसे ही देखने के लिए जा रहा है तू फिकर मत कर सही जगह पहुंचा दूँगा चल तुझे मैं सही रास्ता बताता है यह क्या लटक रहा है रेलवे ब्रिज से अभी अभी खरीदा है 15 रूपीज में उसके साथ यह फीटा भी फ्रीमियम मिला है बहुत जल्दी एड्रस बता दो बैट जा बताता हूं बैट रहा हूं यहां से सीधा जाने का फिर राइट में मुड़ी आने का राइट आपने का उसके आगे सामने का रास्ता है समझगा ऑसके बाद पीछह आने का चलेप मुड़ने का वहां से पीछल्दा सकते खांए तब उसने बनाया था प्रणाम करो दो समझ में आ गया आगया समझ पहुंच गया अब देख लेख यह से राइड बया फिर फिर इस तरह मुढ़ जाने का तो यहां पहुंच गया यहिए भंगार कली संटर पहुंच गया उसके सामने हैं शमसाल तो तुमें वाराना है क्या तुम्हें जीना है ना यहां तक तो पहुंच गया रहा है वहां से तामने हैं बहुत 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 रही होंगे रहा है चलता हुझा आप उंका चार्ज निकाल मेरे पास देने के लिए कुछ नहीं है जो तो टूम रखने और तूझा रहता पर तुझा नहीं मिलता तूस्ते में अपनी जागा पूंच ग्या यह मैं था तुझा तुम आप पूंचा दिया निकर वाले क्या है यह देख लिया ना मेरा कमाल आगया नमाल ए मस्तान यली तयार कर एक क्यों लोग की मा आ रहा हुआ है हां वेनायक जी मेरे फ्लावर गार्डन में रहेंगे क्या देवा वेनायक मुझे अगर स्टेश पर एक बार गाने का मौका मिल गया तो मैं गायक बन सकता हूँ इसलिए इस बाग का ये फूल आज में तुम्हें अरपित करता हूँ पता है आज मैंने तुम्हें इस फुलवारी में लाकर क्यों बिठाया है इन फूलों को देखो, एक एक फूल लड़कियों की तरह खूबसूरत है मैं यहाँ जब भी आता हूँ, यहाँ की हर कली मुझे बड़े प्यार से देती है यह बाग, प्यार की निशानी है जो मुझे मेरी माने भीजे है इस बगीचे में जब तक बाहर है, तब तक मैं समझूगा मेरी मा बहुत खुश है तभी तो यह फूल में तोड़ना नहीं चाहता इसलिए यह फूल तोड़ने की बजाए मैंने यह सारा का सारा बगीचा तुमारे चाड़ों में रख दिया है जिससे मुझे फूल तोड़ते समय दुख भी नहीं हो और आप यहां पर रहे कर खुश भी रहे, ओके छी, स्मोक मत करो यार, तो फिर मैं क्या करूँ बता ये, नमस्ते कर, नमस्ते सर, क्या बात है, कौन हो तुम मैं शाम, मुझे आपसे थोड़ा काम है, केबल कनेक्शन लगाना है क्या, नहीं सर, लव कनेक्शन करवाना है लव, मुझे शरम आ रही है जी अरे ओ, बीच वाले, लगता है, सिटी केबल के स्पॉंसर आया है, तू थोड़ी देर कंट्रोल मेरा, मुझे इनसे बात करने दे, बोलिये भाई, आपका कनेक्शन कहा लगाना है वो क्या है न भाई, पास वाले कॉलेज की अनीता नाम की लड़की से प्यार करता है फिल्म के दो ट्रिकट भी खरीद के रखे हैं, में गेट तक का रास्ता दो किलिमिटर लंबा है, इतना समय नहीं है, भाई भाई, तुम कुछ रास्ता बताओ न, उसे किसी तरह इसके साथ भिजवा दो, बस तुम क्या कहते हो यारो, दलाली करने के लिए कह रहे है, अरे कूल डाउन बाबा, वैसे हमारा असल काम क्या है, समा सेवा करना ही न, जूते चपल खाते रहो और मज़े करते रहो, क्या बला रहे तू, मैंने समझाया न, तेरी वज़ा से मैं चूप हूँ, चल कहीं और चल तुमने बहुत अच्छा गाना गाया यार, इंदु एक बात कहूं, तो इतना अच्छा गाती हमने तो पता ही नहीं था, सिर्फ एक की दिल में तुम कॉलेज के स्टार बन गई हो, हर किसी के जुबाँ पर सिर्फ तुम्हारा ही नाम है, इस तारीफ का पूरा श्रे सनी को ह जाता है, उसी का गाना मैंने गाया जो लोगों को बहुत पसंद आया है, अगर वो खुद गाता ना, तो प्रोग्राम की बात ही कुछ और होती, कोई बात नहीं, इस साल हमारे कॉलेज के फंक्शन में चाहे कुछ भी हो जाए, उसी से गवाएंगे हम लोग ठीक है ना, ठी नहीं तो क्या, उदर देखना, वांचेट अनिता, थर्ट बीएस्टी, शाम, ए अनिता, उदर तो देख, तेरे लवा ने तेरे लिए बुलावा भेजा है, तुझे देखने के लिए तरस रहा होगा, इसलिए बुलावा भेजा है, अरे इंदू, ये तो पागल दिवाना लगता है, तो जल्दी जा मिल उससे, इंदू, एक मिनिट, ओके, ये इतना खतरनाक आइडिया इस्तेमाल करेगा, मुझे पता ही नहीं था, प्यार प्यार करते रहने से कुछ नहीं होता है, उसको सक्सेस करने के लिए आइडिया लगाना चाहिए, क्या आप सही कह रहे हैं बॉस, क्या वो आएगी, आपको यकीन है, वो इससे पढ़ लेगी तो जरूर आएगी, नहीं आई तो, नहीं आई तो तुम उस तरफ से जाकर उससे मिलने के लिए तयार रहना, ये शाम, ये कौन सा तरीका है बुलाने का, अनिता, संगीता टॉकि दो टिकेट लिए हैं, जल्दी आजा, मैं यहां से छलांग नहीं लगा सकती, अरे इसकी क्या जरूरत है तुझे, मैंने ब्लैक से टिकेट लिए हैं, तुम्हें फिल्म देखने में इतनी जल्बास ही क्यों है, मैं पढ़ाई छोड़का नहीं आ सकती, अरे, चीके, चीके, दिखा कर मुझे दलाल साबित कर रहा है, तेरी वज़े से मैंने ये काम किया है, तेरी वागए, पोस्त नहीं आ गया, सन्नी को उसकी बाने मनी आडर बेजायोगा, मेरा तो आज मिल जाएगा, तेरा कितना बाकी है, मेरा कितना है, तुम क्यू फिकर कर रहे हो, चलो चलो, लगता है सन्नी का मनियोटर राहा है चलो यार ये बोसमारे प्यासे पैस्ता पहिस्ता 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 थे जिन्दगी की ये गाडि चलती है नोट दिसे रեल काडी इंग जिन्से चलती है जुनले बढ़े जिन्दगी की ये गाड़ी चलती है नोट से खरा खरा है ये नोट हाथ में थागिनले तू हरा हरा है ये नोट हाथ में थागिनले तू अर बोलो मेरे भाई इस नोट किजै अर बोलो मेरे भाई हर बात किजै रेल काड़ी इंजिन से चलती है सुन ले जिन्दगी की ये गाड़ी चलती है नोट से दॉलत हो तेरे पास तो होगा वही जो कह दे तू दॉलत हो तेरे पास तो होगा वही जो कह दे तू दॉलत हो तेरे पास तो परिया भी पट जाए गुरू पैसे है तो हर फल तेरी चलती पैसे है तो दुनिया तेरी सुनती पास तेरे गाड़ी हो तो फिर वो लड़की पटती पास तेरे साइकल हो तो फिर वो लड़की पटती रेल गाड़ी जिन से चलती है तुन ले जिन्दगी की ये गाड़ी चलती है नोट से आयो रामा इच मेचलू जब कुडियों की बात न समझो पैसा फिर किस काम का है ये दौलत भी कहीं पे लपड़े का बन जाए भजे दौलर ले लो बेस दन रूबी लेना सब कुछ दे के कर लो खाना पीना बास तेरे पैसे हो तो नखरे ये सब सहती हर घड़ी बाहों में तेरे फिर आके माँ चलती हो बास तेरे पैसे हो तो नखरे ये सब सहती हर घड़ी बाहों में तेरे फिर आके माँ चलती रेल गाड़ी इंजिन से चलती है सुन ले जिन्दगी की ये गाड़ी चलती है नोट से हरा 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 है ये नोट हाथ में हाँ गिन ले तू अरे बोलो मेरे भाई इस नोट किजै अरे बोलो मेरे भाई हर बात किजै हर दोलो मेरे भाई इस नोट की जैए क्यों भाई सनी सबका सेटलमेंट हो गया क्या वैसे लगभग तो सब सेटल हो गया है ये ले तेरी चाह और जीमी के लिए दूर ओके ये जीमी ये ले दूर पी हमँहमं ये बहुत बढ़ा अद्म्हाय हो रहा है समझ में सबका करदा तुने चुका अट juu क्ते बीला रहा है जबकि फीन मिलता कैसा इंशान है तु लेकिन एक बात मेरी श face में नहीं आ रही और तेरी माँ से भी कमिशन लेते हैं उतना भी अगर बच गया तो चार दिन की नहीं तो दो दिन की रोडी तो चल सकती है ना उसके बजाए दो दिन वहां पर जाकर तून से मिल के भी आ सकता है और दो चार पैसे बचत खाते में भी डाल सकता है तुमने यह तो सोच लिया कि कराता है पर मा के दिल में मेरे लिए कितना प्यार है यह कभी सोचा है ओहा वय 갔 को तेरी मा के प्यार से क्या लेना देना है रहे देखो जाचा मेरी मा के सिवाय कोई नहीं है गय् Adult थे पिताजी बच्पन में स्वर्ग सुधार गये और पालन पोशन मेरी माने किसे यह अप मेरी माने महनत नहीं की होती, तो आज मुझे महनत करनी परती है, मैं नौकरी नहीं करता है, इसलिए मा मुझे खर्चे के लिए पैसे भेजती है, कल मैं पैसे कमाऊँगा है, तो मा खुश हो जाएगी, चलो ठीक है चोटू, तुम मा बैटी के खुशी इसी में है, कि वो मान जाएगा हाँ वन मिनिट ये लो चार रुपे चेंज रख लो तुम्हारे चखने के काम आए यह भी सही का है यह पाटर लेकर हाइग कि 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 सत्यम्षिवंशुन्दरम ओ मंगलं मंगलं लव ही जिंदगी है लव ही पंदगी है दूजे यह नजल तन्मन हम आरे सदूब संनी? ब्रुख में दो ब्रहां प्रावा ब्रहां इस दिंग ब्रावा ब्रखारी ब्रावा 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 अर्रावा एक्स्क्यूज मी येस तुम्हारा नाम सन्नी तो नहीं इतनी खुजूरत लड़की मुझे दुबारा जिन्दीगी में नहीं मिल सकती ये चांस मुझे मिस नहीं करने चाहिए सर बताईए ना आर यू सन्नी ओफ कोर्स वैसे तो मुझे सन्नी बाबू चोटे सरकार इन सब नामों से बुलाते हैं कुछ दिर पहले ट्राइल रूम में आप ही गाना का रहे थे ना गाना आपने सुना था क्या सुना था अच्छा लगा अच्छा लगा होगा तो उस गाने को गाने वाला मैं हूँ मुझे वो गाना बहुत पसंद है सन्नी जी फिर से एक बार वो गाना गुन गुनाई है न यहां गाऊं क्या प्लीज एक्सक्यूज मी रूप तेरा मस्ता ना डार मेरा दीवाना भूल कोई मुझसे ना हो जाए दिंक चका हाई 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 लवली बेबी इडियट हाई ओ हो तुम यहां कैसे कितना दिल हो गए बेडू तेरे को देखे हुए हाँ ठीक है तै इस नॉंसेंस पर लुकानाम है क्रिशना जैसी नीच हरकत है फियसा देखता भी है चल बेडू चाई पी के बात करते है नहीं यार मैं थोड़ा जल्दी में हूँ बस में सो जाएगी बस में सो जाएगी या बस में जाने वाली पोटी में सो जाएगी ए क्रिशना एकदम पटाका है रहे बिल्कुल होट केक मजा ले ले अब जाने इंग अब आज वी तेरी वही मेंटिलिटी है अरे उसके और लाइफ में क्या मज़ा है रहे हाहा हाई चिकनी ओके निकाल-णिकाल ए तेरी शादी फिक्स हो गई, उन्हें बताये क्यों नहीं? वैसे सोचा था कि वेडिंग कार्ट छपने के बाद ही बताऊंगी ये क्या बात हुई? कम से कम मुझे तो बता सकती थी ना तेरे बगैर शादी हो सकती है क्या? सबसे पहला कार्ट तुझे ही डूंगी इंदू, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है क्या? हमारे मैरेज रिसेप्शन में तुझे गाना गाना पड़ेगा मैं? हाँ, उस दिन अनात बच्चों के प्रोग्राम में नहीं गाया था तुने जाने दे, उस दिन प्रोग्राम में गाना गाने वाले भीवार पड़ गए थे, फिर सन्नी को ढूंडा और वो भी नहीं मिला, इसली मजबूरियों मैंने गाया वो मेरे गाने के इतनी इज़त करती है, आज मैं उसे बता देता हूँ कि मैं ही सन्नी हूँ ओर्सरा मैं जानती है, तुझे गाना ही पड़ेगा. प्लीज, मुझे भख्षते है, मैं तुझे नहीं छोड़ूँगी, तुझे गाना ही पड़ेगा. एक काम करते हैं, वो सन्नी को गहीं से ढूंका निकालते हैं. तेरी शादी के रेसेप्शन में उससे गवाते हैं. करतार एक स्ट्रोंग शूबर डस चाहि मुझे कड़क मलाई मारके खाली दूद की सुनो मुझे असली दूद की कॉफी चाहिए थोड़ा सा भी पानी मत निलाना अच्छी नहीं लगती जिसको जो भी चाहिए यहाँ पर सब कुछ मिलेगा लेकिन पहले रोकडा निकालो अकाउंट में लिख लेना लिख लिख के सभी दूगा कॉफी भी दूँगा रोकडा देकर चाहे होगी तो तेरा ही होटल हे पहलेगा सब्रके म Śचमा काम होजाएगा अ से शीई सनी कुछ सोच रहा है तुम लोग शांत नहीं रह सकते सोच रहा है तुझे कैसे मालूम रहे यह समझने वाला दिल मेरे पास है एक बार इंसान किसी को दिल दे देता है तो वो दिल ही दिल में बात करने लगता है एक दिलवाला ही उसे समझ सकता है, एक दिलवाला ही जानता है, कि एक दूसरे दिलवाले के दिल पे क्या भीत रहा है, अरे हमको पागल कर देगा यार, अरे मेरी बाद सुनो, हम कमारे सामने हाथ जोड़ते हैं, दो स्ट्रोंग की दे दो यार, और हमें बचा लो, प्लीज, जिसके सीने में दिलना हो, वो जानवर से भी बतर होता है, ची, क्या, एह, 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 मुझे, एह, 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 एफ्मारी इंदो कवीता भी लिखती है क्या तु एक अच्छी सिंगर ही नहीं अच्छी राइटर भी है यार आशाबभुमी मैगजन मे आना बहुत बड़ी बात है सँग्झाशन से या सब्सक्राइशन से यार आंधरभुमी कि घटाओं में तुम्हें देखा है सपनों में तुम्हें पाया है इंदू हम सब के तरफ से तुम्हारे इस खुशी के मौके पर एक जोड़क पाची करेंगे हम लोग सम्मिलकर वहाई हैं एक तुम्हें एक भर एक जुम्हें हर घड़ी तुछ को ही सोचूं, ख्वाबों में तुछ को ही देखूं नजर से दिल में तुम उत्रों, कभी तो धड़कने ये सुन लो ओ प्रिया, ओ प्रिया, हर घड़ी तुछ को ही सोचूं, ख्वाबों में तुछ को ही देखूं रोज सपने आए तेरे सनम आके मिल जाएं आके बरसे, मन ये तरसे, दिल को न तड़पा तेरी बाते लगे, तचको देवा देगे, मैं न जानू सनम क्या है ये अश्की ओ प्रिया, ओ प्रिया हर घड़ी तुछ को ही सोचूं, ख्वाबों में तुछ को ही देखूं हर घड़ी तुछ को ही सोचूं, ख्वाबों में तुछ को ही देखूं करते इडिया, भी देखूं झाल करते दुछ को ही देखूं करते देख़ देख़ चाहत भरी नजरे नहीं दिल बर का पर हम तुम ही कहो मेरे सुनम कैसा ये बंदन तेरी चाहत से है ये मेरी जिंदगी मेरी सांसों में हर पल तु है पसी ओ प्रिया ओ प्रिया हर घड़ी तुझको ही सोचूं खाबों में तुझको ही देखूं नजर से धिल में तुम मुत्रों कभी तो धड़कने ये सुनलों ओ प्रिया ओ प्रिया ओ प्रिया ओ प्रिया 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 ये पंडित तुम्हें स्पेशल चाय पेश कर रहा है पियो पेशल चाय हमारे लिए नहीं तुम लोगों को सुले मानी सुले मानी विदाओ सुगर विदाओट मिल्क अरे हमें वही देदो लेकिन जल्दी देदो अरे तुम लोगों का लेडर कौन है माधुरी यानी कि मैं और कौन है बहुत चर्वी चर्गी है इज़त से बता दो तुम लोगों के लेडर कौन है अपने आपको तिसमार खास मस्ता है कौन जो मेरी बहन से प्यार करता है उसका नाम पता बता मुझे तो क्या कर लोगे चाहे की हंडी को बाहर फेक दोगे सारे समोसों को बाहर फेक दोगे पुर्सियों को तोड़ दोगे सारे होटल को तोड़ फोड़ के सर्वनाश कर दोगे ठीक है तू अगर एक बात की होलाद है तो इस होटल का सत्यानाश कर दे तू क्या तुम चुपरा दोनों शादी करना चाहते हैं, अगर आपने शादी से इंकार किया, तो आपकी लड़की जान भी दे सकती है, दो प्रेम करने वालों को जुदा करने से कुछ नहीं होगा, उनकी शादी करा दीजिए, इसमें बुला क्या है, वो मेरी लड़की है, मैं सोचूँगा, मेरी दका क्यों मर रहा है, बता, बता बे, नहीं बताया तो क्या कर लेगा, काट डा लूँगा, तमीज से बात कर, काई की तमीज बे, यह उस लड़की की मर्जी से, उसकी पसंद के लड़के से उसके शादी करवा के, उससे जिन्दगी देना चाहता है, और तुम, उसके खिला उसके? झाल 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 आप बोल एई जिस किसी ने भी मेरे पर हाथ उठाने के कोशिश की है उसे हमेशा के लिए गाउच होने के लिए मजबूर करती है मैंने आउट आउट अबया निकर है एई सारे गाउ में अकेला मैं ही हूँ मेरे निकर को हाथ लगाने वाला कोई माई का लाल पादा नहीं हुआ है अपनी निकर निकाल कर दे मुझे मेरा पसीना पोचना एला आया बड़ा निकर वाला भाई निकर वाला रहाँ आमें कि झाल इस घरीघे हो इसे दोज यसे, हो जढ शसे, हो इसे खरीडे को ऊें खरीडे दोल alm मैं र इस, हो वोगे हो इसे, हो आडते द vous हो इसदा हाई! रास कंट लुबा सब्सक्राइब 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 गुरू तुम ढकन खोलने में एक्सपर्ट हो ना जराइसे खोल दो ना गुरू नहीं खुलूंगा भीम की तरह बल्वान हो तुम क्या फर्क पड़ता है जरा खुल के दोना गुरू क्यों रहे तुम मेरी अगनी परिक्षा ले रहा है अब बोतल के धक्कन क्यों वे यह बोटल का ड़कन स्लिप हो गया है क्या हां गुरू तो फिर इसे इस तरह से पकड़न सब्सक्राइब को टेश्टर राओ की बार पत्थर के लकीर होती है तरसल सेट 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 आज के दिन हम सब यूनियन वाले हैपी दे मनाइंगे आज मैं नहीं पी रहा हूं तो किसी और करना शक्यों खराप करा तो ब्लड़ी बेव को यार कोई बात नहीं मैं अकेला ही उसका नाम है इंद्रा लेकिन उसे नहीं पता कि वो गाना मैंने ही गाया है और जब भी मैं उसे यह पताने जाता हूँ तब कुछ न कुछ अन्होनी घटना घट जाती है और मुझ पर मुसीब आ जाती है जब तक उससे पहचान होगी तब तक लगता है बहुत देर हो तुम ने जो पैसे भीजए वो मुझे मिल गये तुम अपनी शियत का ख्याल अधना तुम्हारे जवाब के इंतिजार में है तुम्हारा बेटा सनी क्या सनी मनी आउडर है क्या मनी आउडर आता है तुम मंझे बक्षिश देते हो भेज रहे हो तुम मुझे नहीं दोगे क्या क्यों नहीं दोगा पैसा ही चाहिए न अरे रहने दो बेटा ये क्या चेटी लिग रहे हो मैं पोस्ट कर देता हूं तुम मनी ओडर कर दो ओके जैव आपराट पार वे झाले कि पनापर ये एपला टुम मैं तुम मैं हूं जया कि अीड मैं जा। आप झाले कि अाले कि इए उड़ें ठाज्मारे खाले कि वुम मैं हां प्या जाज्ब। अरे यह सही है यह देखो रमा मैम कहा है नमस्ति मैम आओ इंदू मैं तुमारी रहा देख रही थी लेकिन मेरी रहा क्यों कॉंग्रेट्स करने के लिए नहीं समझी क्या इस सार भी कॉलेज में तुम ही फर्स्ट आई हो थैंक यू मैम तुम इसी तरह मेहनत कती रहोगी तो फाइनल एक्जामें युनिवर्सिटी में भी फर्स्ट आओगी अब आगी क्या करोगी डॉक्टर बनना चाहती हो नहीं मैम मुझे यही आई-एस की पढ़ाई करके कलेक्टर बनना है ठीक है उसके लिए तुम्हें जो भ है उसके बाद क्या हुआ ? अपेंदू से मेले क्या ? तो यह बात आपने इंदू को क्यों नहीं बताई उसके बाद आप इंदू को कहां मिले थे सर दिवा आज बहुत दिनों के बाद मैं इंदू को देख रहा हूँ जब भी उससे बताने जाता हूँ कि मैं ही सनी हूँ तभी कुछ न कुछ अन्होनी घटना घट जाती है ऐसा कुछ करो कि आज कोई अन्होनी घटना नहो हूँ करेंगे करेंगे कहिए मैं जरूर करूंगा मुझे जड़ा सड़कपार करा दो मुझे दिखाई नहीं देता इसलिए कह रही हूँ मतलब तुम्हें दिखाई नहीं देता जी हां मेरे साथ मजाग तो नहीं कर रही हूँ मजाग नहीं कर रही हूँ मैं सच कह रही हूँ कहीं जूट तो नहीं बोल रही हूँ कैसी बाते कर रहे हैं जिसकी आखें ना हो वो जूट क्यों बोलेगा कॉलिस्ट के लैब में किसी वुन्बे की वज़े से एसेट की बॉटल फटने से यही आखें चली गए नो, नो, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा कैसे हो गया, यह नहीं होना चाहिए था, ऐसा नहीं होना चाहिए था के लिए बीच रस्ते पर कहे चल रहा है, मरने कह रहा है का कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि पूरी की पूरी बॉटल टुकड़ों में विख्री पड़ी है तेरी टुकड़े किस ने किया है सब्सक्राइब कि अज़िए बदला आदमी बदल गया है तूम चिंता मत करो सन्नी को कुछ नहीं हुआ है तुम कैसे माला जिस गारी से सन्नी के अक्सिदेंट हुआ था ना वो मेरी थी अज़िए किया था चाले एक्सिदेंट करने के बाद भी तुम फूल बॉटल की तरह खड़ा हुआ है और जिसने एक्सिदेंट किया है वो तो एक क्वार्टर में बदला पड़ा है वह भगवान इस कन्फूजे ने तो मुझे पागल बना दिया है अब मुझे यहां क्वार्टर कॉन पी लाएगा भाई अरे बाप्रे जब देखो क्वार्टर और हाप की बात करते हो यहां भी सब्सक्राइब करते हैं यहां यहां तुम डॉक्टर हो यह होस्पिटल भी मेरा है सन्नी यह पिना सरपैर की बातों से मेरा तिवाग पग गया सब्सक्राइब करते हैं यहां दोस्तों का प्यार है मुझ पर जिसकी वज़े से उन्होंने यह गल्तिक है उन लोगों की तरफ से मैं आपसे माफी मांगता हूं इट्स आल राइट चलता हूं मुझे आप लोगों के साथ क्यारम नहीं खेलना है क्यों क्या हुआ तुझे खेलने के लिए और कोई खेल नहीं है क्या यह कोई खेल है और कोई खेल खेलेगा क्या खेलेगा तुझे में छुपती हूं तुम ढोगों हम लोग YOUREl खेलते हैं वो अच्छा रहेगा इतना अच्छा खेल चोड़कर तुम लोग यह केल रहे हो है अरे सणी तुझे है और तेरे दोस्तों को पर आजकल आबारा अ was समझ रही है यार मा जब मैं इंद्रा को ये पताने गया कि मैं ही उसका सन्नी हूँ तब मुझे इस बात का पता चला कि मेरे कारण उसकी आँखों की रोशनी चली गई है इंदू को मेरे गाने पर अभिमान था आज मेरी वजह से उसकी जिन्दगी बरबाद हो गई है जाने अन जाने मैं ह हुआ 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 मेरी वजह से मैं उसकी बरबादी का जिम्मेदार हूँ और मैं इसकी सजा भगतने के लिए भी तैयार हूँ कि मैं चुपती हूँ चुप तेरी तौप उस दिन तो डेड़ फिट का चाकू लेकर आये थे आज 90 फिट का तलवार लेकर आये रहे सन्मी कि दी हुआ रहे से हुआ हुआ है कुछ दिन मैं तुम्हें अपने गुंडों के साथ मारने आया था लेकिन आज उस दिन की गलती के लिए माफी मांगने आया हूं जब इंसान को अपनी गलती के लिए पश्यताफ होता है तो उसे माफी मांगने की क्या ज़रत है जाजी पहले मेरे प्यार को स्विकार नहीं कर रहे थे आज आप यह की वज़े से स्विकार किया बहुत जल्दी हमारी शादी होने वाली है सब आप हमारी शादी में आएंगे तो हमें बहुत अच्छा लगेगा बहुत अच्छा मौका मिलेगा तो अपना बच्चा समझ और चाहँ शादी कर लो उसके बाद हम तुम्हारा साथ देंगे हाँ वही वही पूरा साथ देंगे इतना ही नहीं शादी के रिश्यप्चन के दिन सनी से गाना भीगावाएंगे नेरा औरकेस्ट्रा थैंक यू सर्थ उम्मीद करता हूं कि आप लोग जरूर आएंगे नमस्ते नमस्ते चल बेटा तुने देखाना मेरा मास्टर प्रेंड शादी के दिन किस तरह मैंने तेरे गाने का प्रोग्राम फिक्स करा दिया मैं नहीं गाउंगा अभी तक तो तु गाने के लिए मौके की तलाश कर रहा था अब तुझे क्या हो गया मेरा मन ठीक नहीं आज तक जभी तु गाना गया त तो तेरा मन ठीक नहीं है, देख यार, तुझे गाना होगा, उनकी शादी में हम लोग सब चलेंगे, और तुझे गाना-गाना होगा, समझाए। तॉवन狂मसित्ट ॥॥॥ वर स्के Raptor ào다면れないete fear यहतलut तुप रहे ज़ने के लिए आहिती है । भूनेने के लिए बोलो नाना होगाय, तुप रहे जैसाए। यह गानां क्यों नहीं पारा रहे है? का यह अन्हे ने, गानां बरातियों का सारा मूट खराब हो रहा है और यह है कि चुप-चाप खड़ा है इसे गाने के लिए बोलो ना आओ कि चला है जादू आई मिलने है तू सजदा करूं हां रुतों से कहूं आई मिलने है तू सजदा करूं मिल गई मुझे किसमत से राहे मेरी मंजिल के सांसे मेरे जीवन की फ्रीत मेरी धड़कन की मम ये दिल के तुमसे मिल के मेरे सारे ढल गए हा मन में तुमसे मिल के दीव कितने सारे जल गए चला है जादू आई मिलने है तू सजदा करूं हां रुतों से कहूं आई मिलने है तू सजदा करूं हूँ यूही संग रहना उम्र भरत जाना सनम मेरी चाहत तुम हो तुमसे रह जहाँ तु ही मेरी दुनिया तु ही मेरा अर्मा सनम दिल की धड़कन सुन लो लो ना इंतिहा रहत तुमसे मैंने पाई हाथ तुमसे मिलके आया जीहा मैंने तुमसे बाते मन की बोले सारी सुले चैने तुमसे मैंने दिलके पाए सारे सुले चला है जादू आई मिलने है तु सजदा करूं हा रुतो से कहूं आई मिलने है तु सजदा करूं कालि दास मैं हूँ कविता मेरी तुम हो सनम तुम बसालो दिल में सुन दो तुम सजा तेरा मैं हूँ राजा दिल में मेरे रहना सनम मेरी राहत तुम हो मेरे तुम खुदा तुम मेरी चाहत हो तुम मेरे हमदम तुम मेरी राहत हो तुम मेरी धडकन संग चल सनम युही हमारे सुन्जरा हाँ रूप है चाद सा सनम तुम्हारा चला है चादू आई मिलने है तू सजदा करू हाँ रूतों से कहूँ आई मिलने है तू सजदा करू मिल गई मुझे किसमत से राहे मेरे मंजिल के सांसे मेरे जीवन की, प्रीत मेरी धडकं की घम ये दिल के तुमसे मिल के मेरे सार ढल गए मन में तुमसे मिल के दीप कितने सार जल गए बहुत अच्छा गाता है लड़का अधी मां मुझे इसके पास ले चलिए बेटा बेटा मेरी पोती तुमसे कुछ बात करना चाहती है थोड़ा वक्त दो कि बेटा वो आ रहा है नमस्ते सन्नी जी नमस्ते मेरा नाम इंद्रा है मैं यहां आपके पडोस में ही पड़ती थी मैंने आपको कई बार मिलना चाहा लेकिन मुलाकात नहीं हो पाई मेरे पिता जी संगीत के बहुत बड़े विद्वान थे इसलिए मुझे भी बचपन से संगीत का बहुत शौक है जब भी आपका गाना सुनती हूँ मैं अपने आपको भूल जाती हूँ सन्नी जी मैं बस आपको देखना चाहती थी मैंने देखने की बहुत कोशिश की लेकिन फिर भी नहीं देख पाई और आज आप मेरी इतने पास हैं लेकिन मैं अपनी आखों से नहीं देख सकती एक एक्सिडेंट में मेरी आखें चली गई आपको देखना मेरी किसमत में ही नहीं था फिर भी आपसे मुलाकात हो गई आज मैं सच मुझ बहुत कोश्यूं हमारे घर में आपको एक बार जरूर आना होगा आएंगे ना हाँ कि एक भूट न्यूज है क्या गूट न्यूज है इंदू कहां रहती है पता चल गया है उसका पूरा एड्रेस मैंने ले लिया है मिल गया है इंदू का एड्रेस मिल गया है कहां रहती है इंदू कहां पर रहती है उसका पूरा पता हमने लगा लिया है इंदू का एड्रेस मिल गया है वो अपनी दादी के साथ एक इराय के मकान में रहती है इंदू के माता पिता नहीं है वो अपनी दादी के साथ रहती ह उसके पिताजी बहुत बड़े संगीत विद्वान थे, वो बहुत बड़े ऊच्छे खांदान की है इंदू कन्याराशी की है, वो फूलों की रानी है, तुम्हारी किसमत बहुत अच्छी है सनी अब ये वकवास बंद करो, तुम लोग ये काम समालो, मैं इंदू से मिल कर आथा हूँ अरे रुख जाओ, सनी यो को कैसा भाग रहा है, हमने बता कर गलती की, अपने हम उसको बताती और ना वो भाग था तो यहां पर तुझे कोई बचाने के लिए नहीं आएगा, अगर तूने किराया नहीं दिया, तो फिर क्या हो सकता है यह तू जानती है क्या कहा बढ़िया बरबाद हो जाओंगा क्या बे अक्लों यसी बाते कर रही है कि मुझे तुने क्या समझा है इंदू कि मैं सनी हूं क्या सनी है सनी मतलब बच्छोड़ से कुट्टे का बच्चा समझा था इतने लोग यहां पर गुंगे बनकर खड़े हुए हैं तु इतनी हिम्मत करके अंदर आ गया इसके मतलब तू नहीं जानता कि मैं कौन हूं कौन है बे तू कि इन लोगों का रखवाला हूं आ यार ऐसा नहीं लगता है इसको कहीं देखा है गौड दिल्ला दादी मा प्रब्लम क्या है मकान मालिक का आदमी है भाड़े के लिए आया है मैं बैंक से दो दिन का खर्चा किराय निकालने के लिए गे थी लेकिन बैंक बंद होगी जब लोट कर रही तू इंदू बात्रों आकर जब कपड़े बदल रही थी तब मैंने उसे देखा वैसे वो पूरी मुझी कहां दिखाई दी ब्लाउस का हुक लगाते हुए मैंने उसे देखा दादी मा किराय कितना है दो हजार रुपए बाकी है कि यह लो पैसे सनी जी हमारे लिए इतनी दगलीव क्यों उठा रहे है यह क्या को पूछने वाली बात है मैडम यह सब तो सनी के लिए मामूली बात है यह पैसे तो सनी के बंगले में जाड़े पोचा लगाने वालों की पगार से भी कम है अहां हाँ ओहो इतने बड़े दौलत मंद होकर इस गरीब को सिर्फ दो हजार रुपए दे रहे हो ना इंसाफी है तुम्हारी जगे मैं होता तो इन गरीबु को घर खरिद कर दे देता बेचारों की किसमत खराब है सनी यहां कुछ मत करना ए बुडिया जब देखो तब पैसा नहीं है पैसा नहीं है यह बोलती रहती हो अरे पोती तो है उसे दे दो मुझे सनी कुछ मत करना है तुम्हारी पोती देख नहीं पाती है इसलिए तुम मुझे दमाद बना लो सब ठीक हो जाएगा इंदू को अब तेरे बारे में कोई बात गलत नहीं लगनी चाहिए तुम मुझे अगर अपना दमाद बना लोगी न बुड़िया तो ये किराय के जंजट से मुक्त हो जाओगी ये घर की प्रॉपटी है वो कुर्सी यार थोड़ा संभल के यार ए बुड़िया तेरी उमर तो हो चुकी है पर अकल नहीं है दुबारा तुम मार्केट जाएगी थोड़ी लेट आना इधर में तेरी पोती के साथ सन्नी सन्नी आप कहा है थैंक सन्नी आपने अपने स्टेटस के मताविक बहुत समझदारी से काम लिया है आप अगर उसके पैसे के साथ साथ उसी की तरह उसे जवाब देते तो मुझे शायद और खुशी होती है में इंडू क्या क्या तुमने इड का जवाब पधर से देती तो और अच्छा होता बस यहीं थो सुना था मुझे है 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 कि यहाई है अगे है हुई आढेह डंग हुई आढो कुई हुई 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 हाई हम लुँ के खूले घराएल में लुट कि परे रह करे रहार जाता ही तॉट कि फीलिएल के दुब लगे हुगान वब positioning harby е खलाए sein चल्मार! चल्मार!! चल्मार कोुछ बहुछ तसतार रखेंगन कोुछ तस मुछ देनोखेंग говоря अरे भाबी, ये भाबाब एए, क्या कहा था तुने, बोल, क्या कहा था बोल, क्या कहा था मुझे बत मारो आज के बाद तो किसी लड़की की तरह आख उठा कर भी नहीं देखेगा अरे यार, सन्नी की आखों में इंदू का खुबसूरत चेरा तुने देखा क्या अरे यार, पहलिया मत बुजा, साब बता न जरा सोच यार, शादी तो उसकी हुई नहीं है अभी तक दोनों के बीच में रिष्टा भी नहीं है, एक दूसरे को सिर्फ जानते पहचानते हैं फिर भी उसने उसके घर के भाड़े का दो हजार रुपया चुकाया इस बात पर गौर किया जाए, तो सन्नी उस लड़की से जरूर सचे दिल से प्यार कर रहा होगा, मुझे डाउट है यार डाउट करने से तो अच्छा यही है, तू जाके सन्नी से डिरेक पूछ ले सन्नी से पूछने जाओंगा तो बताएगा ने यार, वो सारी बाते अपने दिल में रखता है, अबे यार, यह क्या, मुझे लगता है कोई तेरी जान पहचान वाली आ गई है, अबे गदे, वो तेरे लिए होगी, तो फिर चल पता लगाते हैं इस तरह क्या देख रहे हो, तुम्हें मुझे को इस हालत में नहीं देखना चाहिए, जाओ, अचा ठीक है, जानवरों के अस्पताल से तुका बाया पता नहीं चला, अबे दरिद्र, ये टावेल इस तरह क्यों लपिता है, छी, ऐसी बाते मत करो, मुझे शरम आती है, हाँ छी, इसे क्या हो गया यार, ये नसल मेल की है कि फिमेल की है, मुझे पता ही नहीं चलता, इसकी बाड़ी के हार्मोज, फिल्म स्टायर की स्टाइल की तरह रोदों छेंज हो रहे है, ऐसे पता नहीं चलेगा, हमें अर्जंट में किसी डॉक्टर से इसका चेक कराना पड़े प्राइन से खेश दिया आपने खबर किया होती तो आपके लिए कार भेज़वा देता था कुई बात नहीं उससे घबरानी के ज़रूरत नहीं है वो आपको नहीं कातेगा उसे आमने सब चीज शिखा दिया है इस बंगले में कुल मिलाकर 22 कुट्टे थे और सारे कुट्टों से सन्नी बहुत प्यार करता था आई आईए बैठ जाएए यहां कुरसी है बैठिये बैठिये वाज शाबाज एक नहीं दो दो डाबर का है न अहां धाबर में डाबर में कुट्टा मर गया कह रहा था उसके बहुखने की अवाद से कान के मद्धे फढ़ जाते थे यह कौन सा कुट्ता है जो अजीब तरीके से हा कौन सी नसल का है यह कौन सी नसल का कुट्ता है हमारी समझ में तक नहीं आया कर सनी अग्या क्या अब ब़แตटर के मीटिंग मे अभी आ जाएगा मुझे बहुत गर्मी लग रही है वहाँ इसलिए हमने एसी प्लाइंट किया है इस गर के सेंटर में एसी फिट किया है पाउर का कनेक्शन देने वाला होस्पिटल में एड्मिट है जस्ट अ मिनिट कुट्टों को बाल कराता हूं चल चल क्या करें यार इसने ओब रेक्टिंग को आने में देर हो जाएगा है अभी आ जाएगा बस सनी जी बहुत अच्छा गाते हैं ना हाँ हाँ गाना गाना तो उसकी सिर्फ होबी है सन्नी एक बहुत बड़ी कंपनी का मालिक है ये बात किसी को पता नहीं है मुझे तो इसने बता हैं ठीक है मैं हडो फिस फोन लगा के बाद करता हूं हलो लता मैं बॉल रहा हूं एमडी साहम है क्या हाँ दो दो सन्नी क्या कहां 5 गोड़ों रूपय के बिजनेस के डिल चल रही है हाँ ठीक है यहाँ पर इंदू बैठी ए हमारा इंटजार कर रहे हुए बहुत देर से ब बहुत कुछ हैं और मैं मैंनेजर मैं स्टेनो हूँ घर बहुत बढ़िया होगा ना जी हां चौबिस रूम्स हैं बारा एसी आठ नौन एसी और चार ओडनरी टोटल ट्वंटी-फॉर सामने स्विमिंग पूल है फिसल गई तो पानी में गिर जाओगी जी हां वेराइटी के लिए स्विमिंग पूल भी वनवाया है सनी ने हां यहां यह निकल रही हूं बाबा चलाते क्यों प्यार से नहीं बोल सकते थंडी ओंडी हो गई यह सब बड़ी देर से फेके जा रहे हो लुए जूट जूट बोले जा रहे मद्रियां पूरे अरिये में बहुत बड़ा डिश लगा रहा है तुप्यृ। दोपेर में क्वाटर, शाम को क्वाटर, और हाँ वही, क्वाटर क्वाटर करके पूरी बाल्टी पर बाठते हैं, बड़े ही दयावान है, सन्नी के चाचा जी, मामा जी सब पुछ यही है, बहुत हो गया यार, हलो, हाँ हलो बेटा हलो, उसने कभी तुम्हें अपना टेलीफ हाई, हाई, हलो, बोलो, क्या बात है, तुम्ही ने मुझे ख़बर विज्वाई थी, ना, मेरी वज़े से आपको तकलीफ हुई, सौरी सन्नी जी, मेरी वज़े से आपको बिजनेस और ओफिस का काम छोड़ कर आना पड़ा, बिजनेस, ये तुमसे किस ने का, किस ने का, य नहीं ठोलने हैं दोस्तों ने यह बाइचा ओडिटर साहब तुम अपनी दिखाओ यही जनाभ का मोबाइल फोन यह बहुत बड़ा बंगला है इसके अंदर मेनेचर साहब यह बाल्टी उठाइए यह तुम्हारा नहाने के लिए स्विमिंग पूल है इन लोगों ने जो भी कहाँ वो गलत है सच कहा रहा हूँ मेरा कोई बिजनेस नहीं है मैं एक बड़ा सिंगर बनने के लिए हैदराबास से आया हूँ मौका ही नहीं मिला खर्चा चलाने के लिए केबिल टीवी में काम कर रहा हूँ उस दिन पैसे देकर तुम्हारे मदद की थी तो शायद तुम्हें लगा होगा कि मैं पैसे वाला आदमी हूँ आज तुम्हारे सामने मुझे पैसे वाला बता कर ये लोग तुम्हारे सामने आज भी उस जूट को मेंटन रखना चाहते हैं इन्होंने तुम्हारे दिल को चोट पहुचाई इनकी तरफ से मैं तुमसे माफ़ी मांगता हूँ नहीं नहीं इसमें सौरी कहने की क्या बात है मुझसे सचाई शिपाने के लिए शायद इन लोगों ने ऐसा किया होगा आपके दोस्त आपको बहुत प्यार करते हैं ना शायद इसलिए नर्वस हो गए मैं देख नहीं सकती इसलिए मुझे पर सानभूती करके मुझे खुश करने की कोशिश कर रहे थे मुझे जूट से सक्त नफरत है जो होना होगा वो होगा ऐसा मेरा विश्वास है सन्नी जी आपके दोस्त आपकी इज़द बढ़ाने के लिए किसी से जूट भी बोल सकते हैं इनके जूट को मेरे सामने लाकर आपने जो सच्चाई बताई है उसके लिए मेरे दिल में आपकी इज़द बढ़ गई है सन्नी जी आपके आसपास कोई किराय का रूम खाली है क्या क्यों उस दिन सिर्फ मेरे एक बार कहने पर आपने उस गुंडे की पिटाई की इस बात से मैं खुश हूँ लेकिन उस जगरे की वज़े से एक घंटे के अंदर रूम खाली करने का ओर्डर मिला है यह घर तो है लेकिन यह बहुत ही छोटा है जिस इंसान का दिल बहुत बड़ा होता है उसका घर छोटा होने से कोई फर्क नहीं पड़ता जाओ इंदू के घर से स्थामान लेकर आओ हाँ ठीक है करना ठीक है करने मैं का तुम से हैं मिलके हाले हाले तुम कत्मों से आ गई हो दिल में सुन ले ऐ महजबी ले ले दिल नजराना लब पे हैं हर गाड़ी बस तेरा अपसाना आओ दिल से तेरा अज़ागत तेरे हाले हाले तुम से मेरी मिल गए हैं नजरे धीरे धीरे चाहत से तेरी आया है यकी हुआ है अपसा को मेरे लिए जीना तेरे लिए मेरे सनम तु मेरी आशकी दिल मेरे सनम तु मेरे जिन देख देख दो कल अझानी अब तो तु है दुनिया मेरी तुमसे है जीवन मेरा, तुझ मेही देखू सवेरा तुम जो नहीं तो कुछ नहीं यारा दहीं देशे तुभारे में तो पूजा करूँ महका महका मनिये महका तुमसे है मिलके फॉले हॉले तुमसे मेरी मिल गई है गजरे करक्ना कीरोश करते है । करने तुमसे ंन, हमसे मेरा दह्म Democrats सवेर ठेहन देखू देखू नहीं तो पॅँष्याओ मिलके ज़ीवया ब्रहत्दी स्वेर भी मेरा, क्तालु सवेरा, क्तालु इविय। सुन ओ सनम मेरी हम तो है बस तेरे बन जाओं मेरा नी दिल की तेरी रपे तेरी पाते दिल में तेरी यादे तुम से हुई आरी दिल की तुम मेरे रब माना तुम मेरे अब जाना तुही मेरी दिल नशी तुम हो खुशी तुम हो हसी तुम बंदगी बिन तेरे अब जीना सकूँ मेहका मेहका मन ये मेहका तुम से है मिलके हुले हुले तुम कदमों से आ गई हो दिल में सुन ले ऐ महजबी ले ले दिल नश्राना लप पे है हर घड़ी बस तेरा अफसाना आओ दिल से तेरा में स्वागत तेरी हौले हौले तुम से मेरे मिल गए है नजरे धीरे धीरे चाहत पे तेरी आया है यगी देवा अकेले तड़ते हुए दिल को आज तुमने सहारा दे दिया है अब उसे मेरे दिल से कभी दूर मत करना इंदू के साथ जो हासा हुआ वो मेरे कारण हुआ है जब तक ये सच्चाई में उसे बता ना दू तब तक संभाल लेना आज ये सच्चाई बता कर मैं उसे और दुखी नहीं करना चाहता इसलिए आज ये बात उसे नहीं बता रहा हूँ जब ये बात उसको पता चले तो वो मुझे माप कर दे मैं बस इतना ही चाहता हूँ जब वो मुझे माप कर देगी तब मेरे जीवन में सुख का सागर लहराएगा बस इतना कर दो भगवान सन्नी ये लो चिठी तेरी माने भेजी है सन्नी कहा है तेरी गैंग चिठी आया है तो कोई नहीं मनी ओर्डर आया तो सब के सब जमा हो जाते हैं तुससे पहले मुझे पर तूट पढ़ने के लिए तो चिठी पर मैं चलता है प्यारे बेटी सन्नी को मा का प्यार भरा आशिरवाद मैं यहां ठीक हूँ तु भी वहाँ ठीक हो गया ऐसी भगवान से प्रातना करती हूँ इंदू के साथ जो हाथ सा हुआ यह सुनकर बहुत दूख हुआ तु जानकर किसी का भी नुकसा नहीं कर सकता यह मैं जानती हूँ बेटा जो होना था सो हो गया तेरी वज़े से हुआ यह बात तू उसे मत बताना तेरे सिवा उसका कौन सहरा है बेटा उस अंधी बच्ची को तेरी जरूरत है बेटा जब वक्त आएगा तब सारे सच्चाई पता चल चाहेगी तब तब तुझे खामोश रहना पड़ेगा बेटा तेरी खुशी के लिए ही मैं कहरें तेरी प्यार इमा बिंदी लगा लो बेटी चीक है दादी मा इंदो तयार हो गई मैं तयार हूँ अरे ये क्या है इंदो बिंदी गलत लगी है देखे निलगा सकती थी गलत क्या सही क्या मुझे क्या पता मैं तो बस अपने हिसाब से ही तयार हो गई देखा आप फिर से भूल गए ना कि मैं देख नहीं सकती हूँ स्वारी दादी से कहकर ठीक से लगवा सकती थी ना रहने दो उन्हें घर के कामकार से फुर्सत मिलेगी तब ही ना सिर्फ एक बिंदी ही तो गरत लगी है उन्हें क्यों बुला रहे हो आप खुद भी तो सही कर सकते हैं ना ओके अब चलें क्या एक मिनिट रुको अभी आता हूँ क्या हुआ भागवान ऐसे क्यों देख रहे हैं मैंने तोमारे बागसे इंदू के लिए एक फूल तोड़ा इसके लिए नाराज हो सॉर्णी देवा मैं ईंदू से कितना प। seb ना प्यार करता हूं तो जानते हो नीज तोम अकेले ही नहीं इस बाग के figure पूल जानते हैं देखो वह भी कितने खुशी से मैंख रहे हैं देवा इस एक फूल के लिए तो मुझसे नाराज मत होना प्लीज इंदू खड़ी हो जाओ क्यों अरे पहले खड़ी तो हो इस तरह मुड़ो लेकिन क्यों यह गुलाब तुम्हारे बालों में लगाना है इंदू तो हम चले हाँ ठीक है किया हुआ सनी जी एक मिनिट दादी मा हां यहां जल्दी हां आ रही हुँ बबा जरा ऐसे देखे न क्या हुआ बेटा इंदू का सब कुछ सही है क्या देखो अब क्या कमी है बेटा महालक्ष्मी की तरह तो लग रही है अब तुम्हें मुझे बताओ बेटा इसमें क्या कमी दिखाई दे रही है तुम्हें मेरे दिल का टुकड़ा है यह तुमसे जो भी लड़की शादी करेगी न वो बहुत ही किसमत वाली होगी तुम बहुत ही नेक लड़के हो वो सब तो ठीक है दादी सब कुछ ठीक है सरा एक बार देख तो लो यह कपड़े यह बिंगी सब कुछ ठीक है बेटा यहां यहां पर यहां पर क्या हो असानी जी आप इतनी अजीब जीब बाते क्यों कर रहे है बहार चलना है तुमने ब्लाउस कहां पर जहां से हमेशा सिलवाती हूँ क्यों क्या हुआ कदें जिनको पेटिकोट सिलना नहीं आता है वो बलाउस भला क्या से लेंगे आइंदा अच्छे टिलर से सिलना लेकिन क्यों देखो राइट सेट का गला कितना लूज है अब चले चला कि दोंट बरें तुम्हारे बारे में सनी ने सारी बाते बता जी है तुम्हें एक्जाम में बैठने के लिए युनिवर्सिटी से परमेशन मिल गई है तुम क्वेशन का सिर्फ एंसर दोगी उसी पर तुम्हारा रिजल्ट आ जाएगा तुम्हारे जैसे अच्छे स्टुडे इंदो अब चलें नमस्ते सर गाट ब्लेस यो यह वनीला यह चॉकलेट इंदो एसक्रीम खाऊ एक्जाम्स के लिए इस हालत में भी परमीशन मिल जाएगी इसकी उमीद नहीं थी आज मैं सच में बहुत होश हूँ इसलिए एक च्छोड़ी सी ट्रीट एक्जाम में बैठने के लिए परमीशन मिल गई इसके बाद उसके बाद एक्जाम में पास होने के कुशिश करूँगी तुम्वारे जैसी होन हर लड़की यकीनल फर्स कलास पास होगी हा इसके बाद अच्छी से कोई जॉब करूँगी और नोखरी के बाद उसके बाद उसके बाद शादी ना लगता है मैंने आपका कप उठा कर जूटा कर दिया आपके लिए आपके लिए मुझे यह चलेगा कि अच्छे एशरी सोरी अरे डॉक्टर साब आप अरे तुम तर नाराज हो गए मैंने तो मजाग में एक्षण किया तुम रियल में एक्षण में आगे भाई पीके तो जोश में आना समझ में आता है लेकिन आइसक्रीम खा का यह जोश कैसा आइसक्रीम में कुछ खास है क्या सुरी डॉक्टर मुझे पता नहीं था कि आप उस दिन अस्पताल में मुझे भरती होना पड़ा लगता आज भी मेरी ही बारी है तो ऐसे मोहतर्मा है कॉन हूं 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 समझ गया आइसक्रीम में जोश वाला क्रीम कहां से आया है ऐसे कोई बात नहीं है ऐसा खुश नहीं ह तेरे दिल के अंदर क्या चल रहा है मैंने सब पढ़ लिया यह सब तुम मुझे क्यों चीपा रहा है तर्मा से तुम प्यार कहते हैं इस खुशी में हमें नहीं मिलवाओगे मैडम बाई देवे आयम डॉक्टर परम हिंसा मैंने मतला परम हंस नमस्ते सुनिए यह देख नह में मेरी आखें चली गई बेटा सन्य रिष्टोफर मेरा दोस्त आये स्पेसलिस्ट है जो जर्मनी से आया है और जल्दी लोटने वाला है अगर मुझे पता होता उससे समय लेकर इस बच्ची को उससे दिखाने का इंतिजाम करा देता डॉक्टर डॉक्टर वो कब जाने व होगी चलता हूं थैंक यू है आई चिकनी थैंक्स हिंदू शर्ट पर थोड़ी आइस क्रीम लग गई है साब करके आथा हूं हुम हाई क्रिष्णा उद्धिन बस्टोप में मिला था सिंपल से बात करके निकल गया आज जी बरके बैट के बात करते हैं कमान नहीं या मैं एक फ्रेंड के साथ हूं युर्ण दूसरी बार देख यहां है बहुत बड़ी आईटम पटाया हां हई बिलकुल आज़ा इसकी था सिबात कर आए इस से बात मत कर अंक्र तो ग्लत कर रहा है उसका शेव गठीला बश्या बदन धेखकर तो चुँःया उंच आजा जाता है ओटी सिदी बात कर ए, ए।… ए। poka economics ए को चौका चौका और प्रास जाल चौका कें अरे को चौका करना का क्या है सकती है थो नहींड खूर का कसा क्या चौका सुछ अरे छोड़ दे अरे तुस्का मा बढ़ जाओंगा कर दो चले यहां से सनी जी आप आ गए देखिए देखिए कृष्णा को देखिए यहां पर भी आके तोड़ पॉड़ कर रहा है है उसी की वज़े से अज मेरा यहाल हुआ है सनी जी असल में क्या हुआ तुम्हें पता नहीं है क्या नहीं सनी जी उसे मैं अच्छी तरह से जानती हूँ वह एक नंबर का मवाली है उसे कितनी बार घुंडागर्दी करते हुए देखा है मैंने मैं आज अंदी हूँ तो सिर्फ उसी की वज़े से उसी मवाली की वज़े से उसी की वज़े से मैं आज अंदी हो तो सिर्फ उसी की वज़े से उसी मवाली की वज़े से मैं आज अंदी हूँ तो सिर्फ उसी की वज़े से उसी मवाली की वज़े से उसी की वज़े से अधर बोस दो चाहले क्या ना लाओंगा पहले दोनों पिछला हिसाब किलियर करो अपने जेब से पैसे निकालो उसके बाद ही चाहे मिलेगी आ हाँ बहुत महान आजमी हो तुम करतार तुम अगर दो चाहे दे दोगे तो तुम्हारा ख़जाना खाली हो जाएगा ऐसा आते ही भर देंगे यार अब ऐसा नहीं चलेगा भाई पुराना हिसाब चुकाओगे तो ही चाहे मिलेगी ये क्या यार आज कल ये बहुत स्ट्रॉंग फैसला ले रहा है डबल स्ट्रॉंग करतार भाई एक प्लेट पकॉड़ी देना एक नट लाता हो स्वामी हरे राम हरे राम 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 हरे अरे यार मुझे एक डौट है यहां खाना बंद करना चाहिए ऐसा डौट तुझे क्यूं हुआ लेकिन ये भाई ने तो पकॉड़े का ओड़ा दिया है वो यह वो चोरी से मिलाता है सबको थोड़ी महलूम होता है करतार सरेश पकॉड़ा केंसल क्या अभी इस पेशल चाह क्यों दे दिया और इसके बाद चाय कॉफी हॉनिक्स बूस्ट बॉन बीटा इडली उपमा डोसा पूरी बाजी सब मिलेगा जब लाके दूंगा मेरे भाई कस्टमर को भगाना शुरू किया तो सुपर चाय देने लगा अगर इसके होटल को मेंटेन करने लेगे तो आओ सन्नी बहुत सही वक्त पर आये हो देखो ओडर देते ही स्पेशल चाय आ रही है ए बालू तेरे पास चार हजार रुपए है मुझे पता नहीं है इतने पैसे किसले चाहिए तुझे चर्मिनी से एक आई स्पेशलिस्ट आ है इंदू को वहां दिखाना है हमारे पास होते तो चार लाख भी दे देते लेकिन डॉक्तर का अपाइंट में मिल गया क्या हाँ यार क्या करूं समझ में नहीं आ रहा है अच्छा सुनो यह अंगोटी तुम बेच सकते हो क्या यह क्या सन्नी माने तुझे बड़े प्यार से दी है यह अंगोटी बुरे वक्त में भी तुने इसे नहीं निकाला एक लड़की के लिए तु इसको मैंने इंदू के लिए अंगोटी बेची है जानकर मा खुश हो जा आएगी इसी बेचकर जल्दी से पैसे लिया प्लीज अब तुम सही बताओ तुम एड्रस जानते हो या नहीं जानता हूं तु किसे बात कर रहा है जानता है इस शहर के हर गली का एड्रस पर जानता हूं तू कहता है मैं ने जाता हूं बैठो यहां से श्ट्रेट जाकर राइट को मुड़ जाना चौड़ जोगा जोगा जेल आज जाए तुझे वेरी सिंपल यार्ड यहां से राइट पे जाकर लेट मुड़ जाना और वहां से उस लड़की को देख फस्ट क्लास है इचे से देखने में इतनी सुन्दर है तो आगे कि इसका रस्त देख रही हो तुम लोग बस को नइए लड़की अपने मैदव जैसी लगरी है ईसा जो क्यो रहा है होसा नो हो भाई ये मादव मादुरी बन चुकी है यह कब से मादुरी बनने की तैयारी में थी, चलो, चल कर देखते हैं, तुम लोगों ने पूजा नहीं की, क्या, मैं न, कुछ पंडितों को बुला कर, बड़ी शान से पूजा करने वाली हूं, अरे मादव, मुझे लाइन मारने के लिए, ये मावाईली लोग ट्राई कर रह हाँ, चोड़े, अपना फ्लैश बैक भूल गई क्या, एबल का कनेक्शन देते हुए, तुचोरी से, मुझे से लिपढ़ कर मेरे पहरों पर अपने पहर रखती थी न, तो फिर, अब इस तरह से बात करने का क्या मतलब, कोई मतलब नहीं है, एक मिनिट रूखो, देदी, ड अबसे मवालियों को सड़क पर गुमने की बज़े लोक अप में होना चाहिए, यह मेरा अबशार, अबसात यह, वह, अबस में जाना है, चल चल ले हांसे, विनायक, मैं इंदू को, डॉक्टर को दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, विनायक अगर तुम चाहो तो, उससे दोबारा आखों की रोशनी मिल सकती है, सन्नी, अरे सन्नी, अरे सन्नी, अरे सन्नी, मारा, मनियोडर नहीं आया बाबा, कहा दिया ना तुमने उसे, मुझे नहीं चाहिए, ऐसा क्यों, हमेशा तुम उससे मांग के लेते हो, आज मैं दे रहा हूँ, तो तुम मना कर रहे हो, मा ने इस बर मनियोडर नहीं भीचा है, गाहों से टेलिग्राम आया है, टेलिग्राम, मा, मा अब नहीं रही सन्नी, तुम्हारे सारे दोस्त लोग, तुम्हारा मनियोडर आया सोचकर, देखोना खुशिया मना रहे हैं, कि ऑगा अगया सनी का वन्योडर आगया सनी जी सनी जी कि अब जरा यहाँ कि अ कि क्या है सन्ट मेहरबानी करकि इवाद किसी को मत बताएं कि बा़ मैं बताऊगा अभी जाएं अच्छ पहरे केहने के मुताबिक में अंगूठी बेचकर पैसा लाया हूं चे बता होता कि mean order आ है तो मैं मा के देवी यह मुठी नहीं बेचता यार वालू अब सब कुछ खत्म होगा यार कि अज़ा है कि सनी जी हाँ डॉक्टर के पास कब चलना है चलते हैं मैं आता हूँ खो आज़ो के पास कंणि यूार वार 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 रहाँ अंगा हुई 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 Maa ज ρ9 लगसे शपाव énorm को पर बुभाव नयूँ को lo मा我要 बुभ व अaina फग तो न तो पुभॉ हुुुू रहाव WAS हुुुूू आए बुक्रु को पुुvalue पहुम्हुओाल हुआ इन्दू चलो चलते आज आपने फूल नहीं लगाया फूल मुर्चा गया है चलो दादी मा क्या बेटी हम डॉक्टर के पास जा रहे हैं अच्छा सनी आप ही है ना हाँ डॉक्टर ने आपको अंदर बुलाया है कि कम आं सनी डॉक्टर यह मिश्टर सनी रिष्टोपर लिजबी सीटेड़ चेकप हो गया है यह तुम से कुछ बात करना चाहते हैं कुई बात नहीं डॉक्टर जो कुछ कहना है मेरे सामने कहिए ऐसे पढ़ने से आखो की रोशनी पुरी तरह जा चुकी है ऑपरशन के बाद भी ठीक होना ना के बराबर है देखो यह डिप्रेस हो जाए कि इसलिए अकेलिए में बात करना चाहते थे दोंद वरी सणी याई जी लेटर ठीक है डीक अई बेस दूक के लिए या येटा क्था स्वेश है कि सणी जल्दी चली क्वार्व पोस्ट मैंने सब बता दिया है तू चली अग चल चलो आज़ा संनी क्या हुआ सन्नी जी दर्वाज़ा खोलो कुछ नहीं दो आप चाहिए पीटा अरे तेरी मां तुझे देखे बगरी चली गई रहे मां का है मा जा है उसे सम्षान गाट लेकर गया है उसका अंतिमसा स्कार करने के लिए बेटा मा मा में सनी सनी ना जा सनी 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 मा सब्सकर में मेरे वाई समझ जाyan मा, सनी, मुझे आखरी बार मा के दर्शन करने का मौका भी नहीं मिला भाई, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया, ये बात नहीं है सनी, तुझे ख़बर मिजवानी के हमने बहुत कोशिच की, लेकिन मा ने रोक दिया, अपने अंतिम समय में मा ने इंदू के लिए अप हाँ, बाई, मा की सांसे चल रही थी तभी, ऑपरेशन करके उनकी आखे निकाल ली गई, ऑपरेशन के बाद मा के फार्थिव शरीर को लाकर, मैंने अगनी के हवाले कर दिया, मैंने अगनी के हवाले कर दिया, इंदू बेटा, सनी इस वक्त अपनी मा को लेकर बहुत धुखी है, और वो अकिला पड़ गया है, तुम जाकर उसे होसला दो बेटा, सनी जी, इंदू, तुम देख सकती है, हाँ इंदू, तुम इस दुनिया को जरूर देखोगी, मा अपनी दोनों आखे तुम्हारे लिए चोड़ कर गई है, अब तुम जरूर देखोगी, मा की आखों से तुम देखोगी, मैं जानती हूं सनी जी, कि इस वक्त आपके दिल पर क्या गुजर रही होगी, सारे गम को सीने में चुपा कर सिर्फ, मुझे खुश देखने के लिए, मेरी परीक्षा ले रहे हैं आप, सनी जी, अगर मैं नहीं भी देखूं तो उससे मुझे फर्क नहीं पढ़ने वाला, मैं भगवान की मर्जी समझ कर आपकी आँखों से देखूंगी, लेकिन एक बात, मेरे इस मन में रह जाएगी, जो मेरा सहारा बना, जो मेरे लिए जी रहा है, उसको मैं अपने मन की आँखों से देखकर, खुश रहने की कोशिश करूंगी, और अपने मन के देवता को एक ना एक दिन जरूर देखना चाहती हूँ, जानते हैं क्यूं, मैंने आपकी मम्मी को नहीं देखा, लेकिन उन्होंने अपनी आँखें देखकर, मेरी जिन्दिगी में खुशियां बहनने की कोशिश की है, उस देवी जैसी मा को भी भगवान ने अपने पास बुला लिया, उन्हें तुम्हें देख नहीं सकती, लेकिन अब मैं आपकी मा की आँखों से, आपको एक बार देखना जाती हूँ, सिर्फ एक बार, सनी जी, सिर्फ एक बार आपको देखना चाहती हूँ, मैं एक बार देखना चाहती हूँ आपने जिस इंद्रा को एडमिट किया है उसको ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है उसके सारे टेस्ट मैंने कर लिये हैं उसका ऑपरेशन करने के लिए जो पैसे आपने दिये थे वो खत्म हो गया आगे के काम के लिए एक लाग रुपए जमा कराना पड़ेगा जी हाँ आप एक लाग रुपए का अंतिजाम कर लेंगे तो उसकी आखों की रोशनी आ जाएगी यो वो देख सके लिए इसलिए आपकी माने इतने प्यार से जो आखे दी हैं उसके काम आ सकती हैं देखो भाई एक बेटा होने के नाते अपने पिता के लिए तुम्हारी तड़प में समझ सकता हूँ एक डॉक्टर की हैसेट से कह रहा हूँ, ओ नेगेटिव ग्रूप की किड्नी डोनेट करने वाला इंसान मिलना बहुत मुश्किल है, आप एक बार पूना में ट्राइ कीजिए, नहीं डॉक्टर, महाँ पर किड्नी देन वाले व्यक्तिन नूँ, हैवी बलड शुगर है, इसल किड्नी के अपनी किड्नी देगा, डॉक्टर, येस, मेरा बलड ग्रूप और नेगेटिव है, किड्नी मैं दूँगा, थैंक्यू रब्बा, प्रहा, आज मैं टाई बजी दी फ्लाइट से पूना जा रहे हैं, आज ही, हाँ प्रावा, सर, मैं अपनी किड्नी देने के जिम्मदारी मेरी, उत्ते मेरे पिता जी नू बचान दे जिम्मदारी थ्वड़ी, पहले पैसा लेकर हॉस्पिटल वेच जमा कर दो, थैंक्यू सर, ओके, मैं आज ही कि फ्राइट से पूना निकल जाओंगा, थैंक्यू सर, थैंक्यू बरी मच्छ, मैं तेरे लिए दूद लेकर आती हूं बेटा, ठीक है तादी मा, अरे बेटा, अभी नर्स कहके गई है, शाम को आप्रेशन करेंगे, तुम्हारा हैसान का बदला, मैं इस जीवन में कभी नहीं चुका पाऊंगी, भगवान तुम्हें खुश रखे बेटा, अब तुम लोग बाते करो, मैं आश् करती हो, तुम्हारा ऑपरेशन ठीक से हो जाएगा, सनी जी, इस वक्त में क्या सूच रही हैं आपको पता है, जब मेरी आखों की रोशनी थी, तब सिर्फ मैंने आपके गाने को सुना था, और आज आप मेरे सामने हैं और मैं आपको देख भी नहीं सकती, मुझे ऐसा लग इंदू, ये मौका तुम्हें इतनी जल्दी नहीं मिलेगा, आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? ऐसा कुछ नहीं है, ओपरेशन के बाद जब तुम देखने लगोगी, उस समय अगर मैं तुम्हारे सामने न रहू तो, मतलब आपको देखने के लिए मुझे एग्रिमेंट साइन कर करना होगा? चेचे, तुम ऐसा क्यों समझ रही हैं? सनी जी, आप हमेशा मेरी मन में रहे हैं, मैं आपकी पूजा करती हूँ, जब मैं देखने लगोंगी, तब आप मेरी सामने नहीं रहोगे, तब तो मेरा देखना ना देखना कोई माइने नहीं रखेगा सनी जी, सनी जी, मैं आपको अंधेपन का सहरा ही नहीं, अपने जीवन भर का साथ ही भी समझने लगी हूँ, भगवान के लिए, आप मेरा ये सपना, मुझ से छीनने की खोशिश मत कीजिए, ओपरेशन होने के बाद, सबसे पहले मैं सिर्फ आपको देखना चाहती हूँ, उस वक्त मेरी सामने आप रहेंगे, इस ही आशा से मैं आपरेशन थेटर में जाओंगी, हाँ, र 1974 एМ मुड़ों की आपको देंगे, आपको आपको देखना चाहती है। झाल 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 इसक्यूज में हाँ आप हैदराबाद जा रहे हैं हाँ मैं अभी हैदराबाद जा रहा हूँ एक छोटी सी मदद करेंगे फ्लीज बोलिये इस सूटकेस का ध्यान रखेगा मैं अभी बातरूम जाकर आता हूँ ओके थेंक यू इंस्पेक्टर इस रूंक इसमें खोलो इता है लो इसमें यहां तरफ हुल वाि दित दित अन्गेंता लिवात नों तरा भी प्राट बॉर ही वाथ आपली भर फिरनी करें अ संगर आप इतने साल जेल में रहे ये बात इंदू जानती है क्या वो नहीं जानती पहले में इंदू की नजर में एक शरीफ इंसान था अफ़ार में फोटो छपने के बाद उसके और दुनिया के लिए टेरिरिस्ट बन गया हो लेकिन इस वक्त इंदू हैदराबाद में कहा है कैसी इस वक्ति है ये बात आप नहीं जानते हैं इंसान अपने दिल में जिसको बसा लेता है उससे दूर होने के बाद उससे कितनी टेंशन होती है ये बात आज आपसे मुझे पता चली अब इंदू को कहा तलाश करोगे वो जब तुम्हें मिलेगी उसका रियक्शन क्या होगा ये जानने के लिए हम बहुत बेचैन है सर क्या हम भी आपके साथ चल सकते हैं यात्रि करिपया ध्यान दे बाई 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 से अंदू आपको ज़रूर मिलेगी बेस्ट अ लग्स अनी था बाई लगे जपना है यहीं जाना है साब यहाँ पर नहीं, थोड़ा और आगे लो थोड़ा आगे पीछे करके मुझे कब से गुमा रहे हैं खुट को तो आपको पता नहीं के कहा जाना है थोड़ा सा कन्फूजन हो रहा है वो लोग यहीं पर तो रहती थे रोड के दोनों तरफ छोटी-छोटी दुकाने हुआ करती थी अब तो एक भी नहीं यही तो बात है, साथ साल के अंदर यह एरिये का नक्षा ही बदल गया है यहाँ पर डेवलप करने के लिए कॉर्परेशन वालों ने यहाँ के सभी लोगों को तो दूसरी जगा शिफ्ट कर दिया है अब यही में रोड बन गया है पता नहीं बड़सोबाद कहां से चले आते हैं ए तुम बाहर उत्रो साथ साल पहले का अडरस लेके मेरे आटो का टाइम क्यों घोटी कर रहे हो चलो जाकर पैदल ढून लो हलो यहाँ एक घड़ी वाला टावर था तुम्हें पता है घड़ी वाला टावर? मैं यह तो कभी देखा नहीं शाप जी मुझे पता नहीं है यहाँ पर केबल टीवी वाले कोटेश्वर राव रहते थे उनका एड्रेस बता सकते हो? मैं 5-6 साल से नौकरी कर रहा हूँ मैं तो यह नाम भी नहीं सुना शायद पहले रहता हो? पता नहीं, मैं नहीं जानता आप बाजू की विल्डिंग में पुछ लीजिए हाई साब यहाँ पर नंदू जी की एक होटल हुआ करती थी इस वक्त तो कहाँ पारे कुछ पता है? अच्छा वो पंडी जी चायवाले के बारवेकर है उन्हें दूसरी जगर देखकर यहाँ ब्रिज बना दिया गया है अभी सिर्फ एक मंदिर बचाए दुर्गामा तका हुआँ हुआ है अरे जिमी जिमी आरे है आरे है कितने साल होगे इंद्रा को देख्य हूए तूसरी कोई बात नहीं तू सब साथी इंदू़ कहा है मुट उस्लों कहा है और सब लोग जी दूम दूब मिल गयान बस अब मेरी हिम्मत बढ़िए है नहाँ? इंदो! इंदो! इह! गारी रोको! इह! गारी रोको! अरे दास, सन्नी दिखाई दिया यार कहा है? वो यहाँ कब है? बता नहीं कब है लेकिन गारी के पीछे दोड़ रहा था चल देखते हैं इंदो! इंदो! गारी रोको! झाल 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 से एक हैं कि धुझ आया, कि आईसए हैं कि अभयर मेला झाल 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 death वही है यह यह मुझो से बात कर नी है अरेस्ट इम लिड़ी बगर बगर ऐसको तागट जीमर दालो यह संब कि सनी say कि सनी रुखचा बेट है उस तरह भागते नहीं है आपका बच्चा है हाँ मैडम नाम क्या बताया सांनास तनेम मैं ही सब्सक्राइब इस पर बताने का माका है कभी नहीं मिला तुम अपने मन में जहांकर देखो मैं आज भी रहीं पैजान सको तो पैजान जाओ कि अब कि अब क्यों भे दिखाई नहीं देता क्या अरे क्यों इतना चिला रहा है वाई पीड कम रखो गाड़ी के ओपर सायरन होते हुए भी इतनी स्पीड में गाड़ी लेकर आ हो इसमें रिक्षा वाले की क्या गलती है चलो ठीक है ठीक है की गई गलती के लिए अगर तुम एटी सिक्स रुपीज फाइन भर देते हो तो ही तुम यहां से जा सकते हो वरना नहीं एट्स आल यह अटो ड्राइबर तो कुछ नहीं बोल रहा है तू कौन होता है बोलने व तेरा काम है खाने के टाइम पर चला आता है और खा करके गाय भो जाता है अरे यह पीछे भागती वे क्यों जा रहा है आज कली पुलिस डिपार्टमेंट भरती हो गया है क्या हलो जिमी जिमी क्या कर रहे तो है तुझे क्या हो गया हुआ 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 है यह सनी अरे तेरा यह हाल किसने कर दिया रहे है इसे नहीं सनी तुझे किसने मारा किसने मारा तुझे बता मुझे बता मुझे बता मुझे सनी होश में आजा बेठा बता मुझे क्या हुआ बता सनी सनी बता मुझे बता मुझे क्या हुआ क्या हो जाएगा क्लेक्टर साहिबा ने ही से मारने के लिए हमें आज इस दिया था जगा क्लेक्टर साहिबा ने मारने के लिए उन्होंने ही का है विश्वास निये जाकर पूछ लो कि यहां पर किसी के जिन्दीकी और मौत का सवाल है पंतर मिर्ट के लिए मीटिंग रुख भी तो क्यों फर्क ने पड़ेगा ओ कलेक्टर में जाओ इंदू बहारा बहारा इंदू एंदू इजद से जाकर उसे मा भी मांग ले क्यों चिल्ला रहे हैं जजबात में बहा गया था में साहब माफ कर दीजे गलती हो गई पुलीस वाले ने मालकर जीप पे किसको डाला आपको पता है पता है पता होते हुए भी तुमने उसे मरवाया मेरे कहने पर ही पुलीस न बन चुकी हो जिसके हाथ में कानून है एंकार से भरी हुई है ये तुनहीं समझ पाएगी कभी जब तुम रोटी के एक एक निवाली के लिए मोहताज थी उस समय उसी बंदे ने तुम्हारा साथ दिया था बड़े बड़े लोग भी एक ही दिन में खाक में मिल जाते हैं ल में जु कहरा रा हुए मेरी बहाता हुए उसे लुकी माँ लोग। Stop! Stop the bus! Stop the bus! Stop! आप सनी जी है ना? आप सनी जी है? मेरे सनी जी है? आप कोँ है? मेरा नाम इंदू है. आप ही इंदू है क्या? ये गाना तो आप सनी सिखाया है? क्या तुम जानती हो कि वह कहा पर है? सत्यम शिवाम सुन्दरम ओ मंगलम मंगलम हिदय में बसती तुम मेरे दिल की तुम्रानी तुने ना पहचाना मैं हूँ तेरा दीवाना प्यार में तेरे तो कर दू जा कुरवान खुलते ही मेरी ये पल के ढूंडे तुझको ही सपनों में हर पल तु आए सच में मिली न कभी तेरी पूजा करना मेरा दिल ये चाहे सनी जी आप मुझे छोड़कर इतने दूर क्यों चले गए थे मताईए ना क्यों चले गए थे मैं आपकी आने की रह कब से देख रही हूँ कहां चले गए थे आप सनी जी मेरी वज़े से आपको इतनी तक्लीफ से नहीं पड़ी मुझे खुद नहीं बधा सकती थे कि सनी आपका नाम है और आज मैने आपको औरेस्ट करवाया तब भी आपने नहीं बधाया कि सनी जी आप हो मुझे बधानी सकते थे, ग्याju ओप्रेशन होने के बाद जब पत्ती तब सबसे पहले आपको देखना चाहती थी सनी जी आज मैं जिस पोजीशन पर हूँ वो सिर्फ आपकी वज़ह से है यह उदा यह इस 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 सब कुछ सिर्फ आपकी वज़ह से है सनी जी आपका यह हैसान मरकर भी नहीं चुका पाऊंगी आज आप मेरे साम्दे हो मैं आपको पहचान में नहीं पाई सनी जी मुझे माफ कर दीजे मुझे माफ कर दीजे इंदू इंदू सत्यम शिवम सुन्दरं ओम अंगलं मंगलं लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है तुझे ढूंड ये नजर तन मन हम हारे बस जा सांसों में मेरी अर्मा तुम सारे तू है जुनू तू है सुकुन तेरा रूप देखना जजनी हम चाहे सत्यम शिवम सुन्दरं ओम अंगलं मंगलं